तो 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 मेरी यारो। गाइस आज मैं करने वाला हूँ palworld के अंदर 400 डे के लिए सर्वाइव। इससे पहले वाले पार्ट के अंदर तो आप लोगों ने देखा ही था, मुझे एक अंडा मिला था और उस अंडे को हैच करने के बाद और सक करके एक पोकेमोन मेरा निकला था और वो पोकेमोन बहुत तगड़ा, बहुत पावरफुल पोकेमोन था। उस पोकेमोन को लेकर मैं बहुत सारे पोकेमोन को मारा था, बहुत सारे पोकेमोन को पकड़ा था और उसी साथ उसी के अंदर मैं मेरे लिए एक स्टोन और वुड का घर बनाया था जो कि आप लोगों के डिमांड के ऊपर था, बहुत तगड़ा सा घर बनाया और उसके साथ अंडे से जो और सक करके पोकेमोन निकला था वो बहुत पावरफुल, बहुत तगड़ा पोकेमोन था।
वीडियो था।
तो उसको लेकर मैं बहुत सारे बॉस को भी पकड़ा था और इस तितली वाले बॉस को पकड़ने के बाद मैं वीडियो को वहां पर ही खत्म कर दिया था। तो फिर उसके बाद से शुरू कर रहा हूं मैं 400 डे सर्वाइव palworld game. इस वाले पार्ट के अंदर बहुत बड़ा, बहुत खतरनाक एक खतरा उठाने वाला हूं मैं, जैसे कि लाइक अनुबिस जैसे पोकेमोन को पकड़ने का खतरा और उसके साथ कुछ डेजर्ट का उड़ने वाला ड्रैगन टाइप का पोकेमोन जिसका लेवल 45 है।
इस खतरा
और मैं सिर्फ उस जगह पे शांत नहीं था, एक बर्फ टाइप का 40 लेवल का सिविलेक्स करके पोकेमोन था, उसको भी पकड़ने के लिए गया था। इतना बड़ा बड़ा रिस्क इस वीडियो के अंदर आने वाला। आज इस वीडियो के अंदर इतने सारे, इतने हार्ड चीज, इतने हार्ड पोकेमोन को पकड़ने का चैलेंज और इसके साथ खुद को सर्वाइव करने का डे चैलेंज क्या मैं आज कंप्लीट कर पाऊंगा या मुझे क्विट करना पड़ेगा, ये आपको जानने के लिए वीडियो तो एंड तक देखना ही पड़ेगा।
है।
और किस चीज का इंतजार मेरी यारो, चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस अभी मैं आयरन कलेक्ट कर रहा था, तो मैं आयरन कलेक्ट करने के लिए जाने वाला था और मैं देखा मेरे बेस के पास आ चुका था एक मेमोरेस और उसका हेल्थ बहुत ही ज्यादा कम था। तो मैं तुरंत आ गया और मैंने कुछ कैप्चर बॉल को उठा लिया और उठाने के बाद मैं मेमोरेस के पास जाने के बाद उसके ऊपर कैप्चर बॉल को एम करके उसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंक दिया, क्योंकि मुझे पता ही था मुझे मारने की जरूरत नहीं है, मैं उसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंक दूंगा तो वो मेरे कैप्चर पे आ जाएगा। और लकीली मेरा जो तुक्का था वो तुक्का सच पे बदल गया, ये मेमोरेस मेरा कैप्चर पे आ गया, मेरा कब्जे के अंदर आ गया। एक ही पास बॉल के अंदर ना कोई मेहनत करना पड़ा ना कोई अटैक करना पड़ा। इसको पकड़ने के बाद मैं सीधा निकल पड़ा मेरा बेस की तरफ।
इसको
मेरा बेस के पास जाने के बाद पाल्स टेबल पर जाकर मैं, मैं देखा इस मेमोरेस को, मैं सोचा इसको काम पे लगाऊंगा, बट देखा ये नया नया है तो इसको काम पे मैं नहीं दिया। फिर मैं जिस चीज के लिए, जिस काम के लिए जा रहा था तो मैं फिर से जाना स्टार्ट किया था, तो मुझे सामने एक शाइनी लकी लाइफ विंग देखने के लिए मिला जो एक बहुत रेयर होता है।
के
ये आपको पता रहना चाहिए कि ये जो खरगोश है इसको मारने के बाद भी ये किसी के ऊपर अटैक नहीं करता, लेकिन ये जो शाइनी वाला है ये अटैक करता है। हाँ, ये इसका रेयर भी है कि इसके पास बहुत सारे अलग अलग से अटैक है। तो ये वाला मौका तो मैं नहीं छोड़ने वाला, इसको तो पकड़ने वाला था, लेकिन मेरे पास तो पाल्स बॉल नहीं था और मेरा जो पोकेमोन था इसको बहुत अच्छा खासा डैमेज दे दिया था।
है।
एक पाल्स बॉल फेंक देता तो ये मेरे कैप्चर पे आ जाता, ज्यादा लेवल का भी नहीं था। तो मैं तुरंत निकल पड़ा मैं कैप्चर बॉल लेने के लिए, क्योंकि मैं घर पे सारे के सारे कैप्चर बॉल रख के आया था, मैं आयरन लेने के लिए आया था, तो कैप्चर बॉल मेरे बैग पे ज्यादा जगह ले रहा था, तो मैं उस सारे कैप्चर बॉल को मैं एक क्रेट पे रख के आ गया। तो मैं यहाँ पर आकर देखा ये शाइनी वाला पोकेमोन, तो मैं और ज्यादा टाइम वेस्ट ना करके सीधा निकल पड़ा मेरे बेस की तरफ मैं कैप्चर बॉल लेने के लिए, क्योंकि मुझे ये चाहिए था।
को।
ये बहुत ही ज्यादा रेयर होता है। लकीली किसी जगह पे स्पॉन होता है, लेकिन ये होता ही नहीं है, बहुत ज़्यादा रेयर है। तो मैं कैप्चर बॉल लेने के लिए चला गया तो मैं जल्दी से मेरे पास जो कैप्चर बॉल था उसको मैं उठाकर सीधा इधर आ गया, लेकिन मेरा किस्मत ही खराब था, मैं उसको डैमेज दे दिया था, उसको अच्छा खासा ही डैमेज दे दिया था और मैं आने के बाद देखा ये तो डिस्पॉन हो गया था, इसको मुझे नहीं मिला, ये यहाँ पर नहीं था, ये गायब ही हो गया। तो मैं इस दुख पे सीधा आ गया इस चिलेट के पास और इसको मारा मारना स्टार्ट कर दिया और मेरा पोकेमोन ने इसको एक ही अटैक पे पूरा ही खत्म कर दिया। यार सच में वो वाला खरगोश, वो साइनी वाला खरगोश बहुत ही रेयर होता है यार, दिल पे बहुत दुख लगा, वो मुझे नहीं मिला, मिल जाता तो बहुत अच्छा होता, क्या पता और किसी जगह पे ये स्पॉन होगा क्या नहीं।
यार
ये सारे गड़बड़ सिर्फ़ आयरन के लिए हुआ था, क्योंकि मैं आयरन लेने के लिए गया था और सारे के सारे कैप्चर बॉल घर पे रख के गया था।
नहीं।
तो इस गुस्से पे, इस गुस्से पे मैं सीधा आ गया अनलिमिटेड आयरन फार्म बनाने के लिए। इस जगह पे मैं बनाने वाला हूँ मेरा खुद का unlimited iron farm.
लिए।
Iron farm की कोई चिंता ही नहीं होगा ना, मुझे आयरन लेने के लिए जाना पड़ेगा, खुद ब खुद इस जगह पे आयरन होने वाला है, क्योंकि इस जगह पे बहुत सारे आयरन और कोल भी है। यार तब मेरे पास आयरन रहता तो मैं कैप्चर बॉल साथ पे लेकर जाता, मेरे कैप्चर बॉल के कोई कमी नहीं रहता, साथ पे कैप्चर बॉल लेकर जाता और वो सैनी वाला खरगोश मेरे कैप्चर पे आ जाता।
है।
चलो कोई ना, नहीं आया तो और कुछ कर भी नहीं सकते। अभी इस जगह पे इन सिंडिकेट वालों को मारते हैं और यहाँ पर मेरा बेस लगा के मैं खुद का अनलिमिटेड आयरन फार्म बनाना स्टार्ट कर देता हूँ। इस फार्म को बनाने के बाद मुझे आयरन और कोल की तो कमी नहीं पड़ेगा, बहुत सारे होगा। तो फटक से मैं इस जगह पे मेरा जो बेस है उसको मैं लगा देता हूँ पाल बॉक्स को, जिससे इस जगह पे मेरा खुद का बेस बन जाएगा। और आप लोग भी देख लो कैसे अनलिमिटेड फार्म वगैरह बनाते हैं इस गेम palworld के अंदर। तो सबसे पहले मैं इस जगह पे मेरा बेस को सेट कर लिया, जिससे यहाँ पर कोई स्पॉन नहीं होगा, कोई सिंडिकेट वाले, कोई अलग सा पोकेमोन, खतरा वाला पोकेमोन को यहाँ पर नहीं आने वाला है।
अंदर।
और जो मैंने बेस को लगाया ये पूरा इस आइलैंड को पूरा ही गोल से घेर लिया है, हाँ इस पहाड़ को घेर लिया है, इस जगह पे पूरा ही जगह पे आ चुका है, ये मेरे कब्जे पे आ चुका है ये जगह। अब सबसे पहले मैं इस जगह पे मेरा जितने भी पाल्स रहेगा, जितने भी लोग यहाँ पर काम करने वाले हैं, उन लोगों के लिए सारे बेड वगैरह लगाऊँगा, जिससे वो लोग रात पे सो सके। और नहीं सोगा तो जितने भी वायरस है उन लोगों के अंदर आ जाएगा, फिर मुझे ही दवाई लेकर खुद को इंजेक्शन लेकर आने के बाद उन लोगों को खिलाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा, तब वो लोग ठीक होगा।
और
उससे अच्छा मैं जल्दी से लकड़ी कलेक्ट करता हूँ और करके इन लोगों के लिए बेड लगा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं बहुत सारे लकड़ी को काट लिया, काटने के बाद इन लोगों के लिए बेड लगाना स्टार्ट कर दिया। अभी भी बहुत सारे बेड लगाना था तो मैं फिर से लकड़ी काटना स्टार्ट कर दिया और भी बहुत सारे लकड़ी काट के बहुत सारे बेड लगाना स्टार्ट कर दिया। तो इन लोगों का जितने भी बेड लगाना था वो सारे के सारे मैं बेड इस जगह पे लगा दिया साइड साइड पे, जिससे ये लोग साइड पे आकर सो सके। ये लोग मतलब यहाँ पर जितने भी पाल्स काम करेगा उन लोगों के लिए बेड लगा दे यहाँ पर। तो मैं सीधा आ गया मेरे पाल्स लेवल पे, तो जो माइनिंग करने वाला पाल्स है उन लोगों को मैं इस जगह पे दे दिया, जिससे वो लोग जल्दी जल्दी मेरे लिए पत्थर और लकड़ी काट सके। लकड़ी की तो कोई कमी नहीं है, लकड़ी की तो कोई जरूरत नहीं है, मुझे सिर्फ आयरन और कोल की जरूरत है। तो मैं जितने भी माइनिंग करने वाला, फास्ट माइनिंग करने वाला पाल्स है उन सारे को मैं इस बेस पे दे दिया और कुछ पाल्स को दे दिया जो खाना बना सके और सामान उठा के लेकर आ सके। तो वो सारे देख देख के मैं सारे के सारे पाल्स इस जगह पे दे दिया। तो इन सारे पाल्स के लिए जो यहाँ पर काम कर रहे हैं उन लोगों को खाने की भी तो जरूरत है ना, तो उन लोगों के लिए जितने भी खेत हो सकता है, हाँ ज्यादा नहीं दो खेत लगा दिया था जिससे लोग खुद ब खुद ही खाना बना सके और खुद खाना खाए और यहाँ पर काम करे। तो यहाँ पर मैं खाने खाने के लिए दो खेत लगा दिया और एक खाना रखने का एक जगह भी रख दिया जिससे लोग यहाँ पर खाना वगैरह रख सके। तो कुछ बेड्स की कमी पड़ रहा था तो मैं यहाँ पर जितने भी बेड्स की कमी पड़ रहा था वो सारे के सारे बेड्स यहाँ पर लगा दिया और ये लोग आकर फटाफट बेड को कंप्लीट भी कर दिया। तो मैं तुरंत बेड को सारे कंप्लीट कर दिया जिससे ये लोग सो सके। फिर इस जगह पे कुछ चेस्ट लगा दिया जिससे सारे आयरन सारे कोल्स को उठा के लेकर आने के बाद इन सारे चेस्टों के अंदर रख सके और इससे मैं लेकर कोल्ड को सारे काम के अंदर यूज कर पाऊंगा। अब से सच्ची में अब से मुझे कोल और आयरन की तो कमी नहीं पड़ेगा। इस जगह पे ये लोग आयरन तोड़ते रहेगा, कोल तोड़ते रहेगा। जब भी मुझे जरूरत होगा सिंपली इस बेस के अंदर आऊंगा और सारे के सारे कोल सारे के सारे आयरन उठा के लेकर चले जाऊंगा और उसका आयरन को मैं काम पे लगा लूंगा। इसको कहते हैं अनलिमिटेड आयरन फार्म। ये खुद ब खुद ही आयरन जो लोग तोड़ रहा है ना, ये आयरन जब भी तोड़ के खत्म हो जाएगा, एक रात गुजरने के बाद जितने भी आयरन था वो सारे के सारे फिर से स्पॉन हो जाएगा। हाँ ऐसे लोग आयरन तोड़ते जाएगा और रिस्पॉन होते जाएगा, तोड़ते जाएगा और रिस्पॉन होते जाएगा।
और
ऐसे अनलिमिटेड आयरन फार्म इस जगह पे होते रहेगा, अनलिमिटेड आयरन और कोल आते रहेगा, तोड़ते रहेगा ये लोग और यहाँ पर बहुत सारे आयरन और कोल की ज्यादा हो जाएगा। गाइस अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ये लोग कैसे रात और दिन पे काम करते हैं, रात पे कैसे सोता है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोग देखो, इत लोग, ये लोग बहुत जल्दी जल्दी बहुत फास्ट फास्ट काम करते हैं। आप लोगों को दिखाता हूँ, आप लोग देखो कितना खतरनाक लग रहा है देखने पे। आप लोग सिर्फ देखो, मजा लो यार, बहुत मजा आ रहा है देखो। और गाइस अब से मुझे आयरन और कोल की तो कमी नहीं पड़ेगा। ये लोग जैसे काम कर रहे हैं ये लोग का तो आयरन और कोल की तो बरसात कर देगा, इतना आयरन और कोल देगा ये लोग मुझे। चेस्ट के अंदर देख सकते हो कितने सारे आयरन कर चुका है, 100 आयरन बना दिया है, मतलब 100 आयरन इतने कम टाइम के अंदर ये लोग बना दिया है। और कोल तो देखो 200 के 200 कोल है। इन लोगों को लेकर और ज्यादा टेंशन करने की भी जरूरत नहीं है। इन लोगों का खाना खाने का सोने का जगह लगा दिया, इन लोग खाना खाएगा और खुद का खाना खुद ही बनाएगा, खुद ही खाएगा और मेरे लिए कोल और आयरन भी काटते रहेगा, कलेक्ट करते रहेगा, इस चेस्ट के अंदर रख देगा और मैं आऊंगा और कोल्ड आयरन सारे सारे के सारे उठा के लेकर जाऊंगा जो काम पे मेरा आएगा। और मुझे पता है मुझे अभी बहुत ज़्यादा आयरन और कोल की ज़रूरत पड़ेगा। तो अभी तो मेरा ये जो आयरन फार्म है ये कंप्लीट हो चुका है, पूरा रेडी हो चुका है और कोई भी काम बाकी नहीं है, पूरा की पूरा रेडी हो चुका है। अभी ये लोग काम करेगा, ये लोग मेरे लिए आयरन कलेक्ट करते रहेगा और मुझे जब भी आयरन की ज़रूरत होगा तब मैं यहाँ पर आकर ले लूँगा। तो मैं सीधा निकल पड़ा मेरा उस बेस की तरफ़, मेरा जो नया बेस है उस बेस की तरफ़। इस बेस के अंदर आने के बाद अल्ट्रा स्पायर बनाने के लिए मुझे एक मशीन की ज़रूरत था, तभी मैं इसको बना सकता हूँ अल्ट्रा स्पीयर। तो इसलिए मैं इसको बना लिया और मेरे पास तो आयरन की कमी नहीं है, बहुत सारे आयरन और कोल है, तो अब इसको बना लिया। अब मैं वो अल्ट्रा स्पीयर बॉल भी बहुत सारे बना सकता हूँ, तो इसको मैंने बना के कंप्लीट कर लिया और यहाँ से मैं बहुत सारे बॉल क्रिएट कर सकता हूँ। फिर मैं थोड़ा सा मैप को घूम के देख रहा था, तो मैप को घूम के देखने के टाइम मुझे यहाँ पर एक शाइनी पोकेमोन देखने के लिए मिल गया, वो भी 21 लेवल वाला लैम्बोक वाला। हाँ भाई, ये बकरी इतना बड़ा, इतना छोटा सा, और ये शाइनी पोकेमोन इतना बड़ा सा, मेरे भी साइज़ से बड़ा है, कितना बड़ा और कितना क्यूट सा है ये। क्या किस्मत है मेरा, जितने भी शाइनी पोकेमोन होता है ये सारे के सारे रेयर ही होता है और सच्ची में ये वाला तो बहुत ज्यादा अच्छा है। तो और क्या, इसको मैंने मारा, मैंने किसी पोकेमोन के साथ इसका फाइट नहीं कर पाया, मेरा जितने भी एरो था एरो से मारा इसको, एरो से मार मार के इसका डैमेज में कम करने लगा। बहुत देर तक इसके ऊपर एरो मारा, इसने मुझे मारने का कोशिश किया, इसका भी बहुत सारे अटैक मेरे ऊपर लगा। तो इसका हेल्थ जब कम होकर आया था, हाँ अब मैं इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंकने वाला था। कैप्चर बॉल फेंका जब भी मैं इसके ऊपर, तो ये दिखाया हाँ आने वाला था, बट इस कैप्चर बॉल के अंदर ये नहीं आया भाई, ये निकल गया, ये क्या है यार। तो मैं फिर से एक काम किया, इसको थोड़ा बहुत एरो से डैमेज दिया, एरो से डैमेज करने के बाद फिर से कैप्चर बॉल फेंका तो कैप्चर बॉल ही टूट गया। तो मैं फिर से इसको एरो से मारा और भी थोड़ा देर तक एरो से मारने के बाद इसका जो हेल्थ था इसको अच्छा खासा कम किया। कम करने के बाद और एक एरो मतलब पल्स बॉल फेंका तो वो पल्स बॉल भी टूट गया। फिर मैं और दो एक एरो मारने के बाद इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका और लेकिन इस कैप्चर बॉल के अंदर ये मेरे कैप्चर पे आ गया, ये मेरे कब्जे के अंदर आ गया। सच्ची में इसको पकड़ने के लिए कितना टाइम लगा, कितने सारे एरो वेस्ट किया मैंने। मेरा पोकेमोन एक छोड़ देता तो इसको एक ही बार पे एक ही अटैक पे खत्म कर देता, इसलिए मैं इसको एरो से मार मार के थोड़ा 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 कर कर इसका डैमेज कम किया। डैमेज करने के कम करने के बाद इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंक के पकड़ लिया और कितने सारे कैप्चर बॉल भी इसके ऊपर वेस्ट हो गया। और यहाँ पर कुछ सिंडिकेट वाले था तो उन लोगों को मारा, मारने के बाद सीधा मैं मेरे घर की तरफ़ निकल गया, मैं मेरा बेस पे आ गया। मेरा बेस पे आने के बाद मेरा जितने भी आर्मर था, जितने भी ड्रेस वगैरह था, मैं उन सारे को ठीक किया, क्योंकि अब मैं जाने वाला हूँ एक बॉस के साथ फाइट करने के लिए। हाँ एक बॉस वो जो है वो फोर्टी लेवल का बॉस है और उसके अंदर बहुत अच्छा खासा पावर है। तो मेरा जितने भी आर्मर था मैं उन सारे आर्मर को ठीक किया। ठीक करने के बाद कुछ कैप्चर बॉल बनाया, हाइपर्स बॉल वगैरह बनाया। बनाने के बाद मैं पूरा मेरा खुद को रेडी किया उसके साथ अटैक करने के लिए, उसको फाइट करने के लिए, उसके साथ अटैक करने के लिए, उसको पकड़ने के लिए, क्योंकि मैं जाने वाला हूँ, हार के नहीं आने वाला, उसको पकड़ूँगा फिर छोड़ूँगा। तो कैप्चर बॉल वगैरह बनाने के बाद मैं निकल पड़ा उसको पकड़ने के लिए। वो बर्फ़ टाइप का पोकेमोन है, हाँ वो कोल पे रहता है। तो इस जगह पे आया और आने के बाद मुझे यहाँ पर एक स्टैचू देखने का मिला एक पोकेमोन का, तो इसको भी पकड़ूँगा, इसका भी लेवल अच्छा खासा है, इसको भी पकड़ूँगा। तो सीधा मैं इसके अंदर चला गया। हाँ ये देखने पे कुछ बूसी के जैसा था, सामुराई टाइप का पोकेमोन था, लेकिन ये बर्फ़ वाला पोकेमोन ये जैसा कर रहा था तो मुझे देख के लग रहा था इसको नींद आ रहा है, सोने वाला है, <laughs> ऐसा कुछ लग रहा था। और इसका सोने के टाइम पे मैं आ गया इसके साथ फाइट करने के लिए और ये मुझे देख के पागल जैसा हाथ उठा दिया मुझे मारने के लिए। तो मैं इसके ऊपर आग टाइप का पोकेमोन छोड़ दिया और मेरे आग टाइप का जो पोकेमोन था सच्ची में बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था। और मैं इसके ऊपर एक भी एरो, एक भी बंदूक का गोली नहीं मारा था, फिर भी ये मेरे ऊपर अटैक कर रहा था, मेरे पोकेमोन उसको मारा था। मैं उसको एक बार भी एक भी एरो नहीं मारा, फिर भी ये मेरे ऊपर अटैक कर रहा था, मुझे मार रहा था, मेरा मेरा शील्ड वगैरह तोड़ के हालत खराब कर रहा था, मेरे ऊपर अटैक कर रहा था। फिर मैं उसके ऊपर बंदूक का गोली ठोकना स्टार्ट कर दिया। लिटरली ये पोकेमोन पूरा ही पागल है, क्योंकि मेरा पोकेमोन को मारने के बजाय मेरे ऊपर अटैक कर रहा है और मुझे इसका अटैक से डॉज करना पड़ रहा है। मेरा शील्ड अच्छा था इसलिए मैं बच रहा था, नहीं तो कब का मैं मर जाता, क्योंकि इसका जो अटैक था बर के बर मेरे ऊपर ही आ रहा था, मुझे मार रहा था। तो इसके साथ जो फाइट था मेरा बहुत देर तक, बहुत लंबा टाइम तक चला। मेरा फायर वाला पोकेमोन भी इसको बहुत अच्छा खासा डैमेज दिया था और ये मेरा जो पोकेमोन को बहुत अच्छा खासा हेल्थ भी कम कर दिया था। मेरा आग वाला जो पोकेमोन था इसके साथ फाइट कर रहा था, उसका हेल्थ बहुत अच्छा खासा कम कर दिया था। तो मैं इसलिए उसको चेंज करके मेरा जो पावर वाला पोकेमोन था, हाँ उसको मैंने बाहर कर दिया। इलेक्ट्रिक टाइप का पोकेमोन था और वो बाहर आने के बाद इसको वो भी बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था। लेकिन नहीं, ये मतलब मेरा पोकेमोन को एक अटैक कर रहा था तो मेरे ऊपर तीन तीन अटैक कर रहा था। मुझे पता नहीं इस, मेरे साथ इसका क्या दुश्मनी था, मुझे ये पता ही नहीं था। तो मैं इसके साथ बहुत देर तक फाइट किया। इसके साथ मेरा जो फाइट था बहुत लंबा तक तक चला और ये मुझे मतलब इतना मारा, इतना मारा, मार मार के मेरा हालत तो पूरा खराब कर दिया था, मेरा शील्ड तोड़ दिया था, मेरा हेल्थ बहुत ज्यादा कम हो चुका था और उसका भी जो हेल्थ है वो भी बहुत अच्छा खासा कम हो चुका था। इसलिए मेरा जो पोकेमोन था उसको मैंने घुसा लिया था, क्योंकि मैं उसको दो एक मार देता तो, तो ये मर ही जाता। इसलिए मैं इसको एरो से मार मार के डैमेज कम कर रहा था और इसके ऊपर कैप्चर बॉल भी फेंक रहा था। बहुत सारे कैप्चर बॉल फेंका, बहुत सारे एरो मारा, ये भी मुझे बहुत अच्छा खासा मारा। इतना मारा कि मेरा शील्ड वगैरह टूट तो गया ही था, शील्ड टूटने के साथ साथ मेरा हेल्थ भी बहुत कम हो चुका था, पूरा आधा हेल्थ हो चुका था मेरा। तो इसके साथ फाइट बहुत देर तक चला। मैं इसके ऊपर एरो मारा, इस, इसने मुझे मुझे बहुत अच्छा खासा मारा था। मैं तो उम्मीद ही छोड़ चुका था कि अब मैं मरने वाला हूँ। तो इसके ऊपर मैं बहुत सारे कैप्चर बॉल वेस्ट कर दिया था और ऑलरेडी मैं इसको बहुत एरो भी मारा था। तो लास्ट में मैं इसके ऊपर और एक मेगा स्पीयर बॉल फेंका तो वो उससे भी डॉच करके बाहर आ गया। फिर थोड़ा देर तक मैं उसको और दो एक एरो मारा, एरो मारने के बाद मैं और एक बॉल फेंका और लकीली इस बॉल के अंदर ये मेरे कैप्चर के अंदर आ गया, मेरे कब्जे के अंदर आ गया 40 लेवल वाला पोकेमोन। ओह नो यार, मैं इसको पकड़ने पे इतना ज्यादा टाइम लग गया, तो इससे हाई लेवल का पोकेमोन जो होगा उसके साथ मेरा क्या होगा। इसको मतलब मतलब इसके मारने के लिए, इसके साथ फाइट करने के लिए, इसको कैप्चर करने के लिए कितने बार सील टूटा, मेरा पोकेमोन मर गया, मेरा हेल्थ आधा कम हो चुका था, मतलब अब तो मैं मरने ही वाला था, फिर भी इसको मैंने पकड़ लिया।
मतलब सच्ची में इसके साथ फाइट करके मुझे मजा भी बहुत मिला और खतरा भी बहुत ज्यादा हाथ पे उठा लिया था मैंने। तो इसको पकड़ने के बाद सीधा निकल पड़ा मेरा बेस की तरफ। मैं मेरा बेस पे चला गया क्योंकि इसको तो मुझे देखना था ना, तो मैं, मैं सीधा मेरा बेस पे चला गया। बेस पे जाने के बाद मेरा पाल्स टेबल के अंदर आया। पाल्स टेबल के अंदर आने के बाद मैंने इसको मेरे पास ले लिया। इसको लेने के बाद मेरा जो दूसरा बेस था मैं दूसरा बेस के अंदर गया क्योंकि मुझे इसका पावर चेक करना था। तो मैं मेरा दूसरे बेस पे गया। बेस पे जाने के बाद मैं कुछ पोकेमोन के ऊपर अटैक किया और मैं देखा इसका पावर कितना है। तो मैं इसको देखा तो ये एक एक अटैक पे मेरे मतलब छोटा मोटा पोकेमोन को मार रहा था, खत्म कर रहा था। फिर और कुछ पोकेमोन के ऊपर मैंने एरो मारा था, अटैक किया था, तो देखा सच्ची में इसका जो पावर था एक एक अटैक पे एक बॉल, एक अटैक पे ये दो दो मतलब एक साथ पे दो दो पोकेमोन को खत्म कर रहा था, मार रहा था। इसके अंदर सच्ची में बहुत अच्छा खासा पावर है और इसका पावर क्यों नहीं होगा, इसका लेवल देखो 40 लेवल का बंदा है, तगड़ा है ये। और ऊपर से रात भी हो रहा है, तो मैं रात को नाश होकर आया था थोड़ा सा अलग टाइप का पोकेमोन पकड़ने के लिए, जो जो पोकेमोन रात के टाइम ही निकलता है। तो मैं पोकेमोन ढूंढते ढूंढते मुझे एक इधर साइनी पोकेमोन देखने के लिए मिला और ये पोकेमोन ऐसा तैसा पोकेमोन नहीं, ये है वो लवंडर वाला पोकेमोन। ये लवंडर पोकेमोन मुझे पहली बार ऐसा साइनी पोकेमोन देखने के लिए मिला।
ये
मुझे पता था ये रात के टाइम स्पॉन होता है, लेकिन मुझे ये नहीं पता था ये साइनी पोकेमोन भी स्पॉन हो जाता है। तो और क्या इसके ऊपर मार दिया मैंने एरो, और मुझे तो चाहिए साइनी, जितने भी पोकेमोन मुझे देखने के लिए मिलता है मैं उन सारे को पकड़ता हूँ।
तो
और ज्यादा देरी ना करके मैं इसके ऊपर एरो मार दिया और एरो मारने के बाद मैं मेरा पोकेमोन की तरफ घूम के देख रहा हूँ, तो ये फाइट क्यों नहीं कर रहा है, ये हमला ही क्यों नहीं कर रहा है। सिर्फ उस पोकेमोन, वो जो लवंडर पोकेमोन था वो सिर्फ एक बार डांस कर दिया, तो ये पोकेमोन एक बार भी फायर नहीं किया मेरे पास जो पोकेमोन। तो मुझे मेरा जो पोकेमोन था उसको चेंज करके एक अलग सा फायर टाइप का पोकेमोन को जब भेजा तब वो फाइट करना स्टार्ट कर दिया।
था।
तो इसका जो हेल्थ था बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था और हेल्थ भी बहुत कम हो रहा था। और ये जो लवंडर पोकेमोन था ये मतलब डैमेज ज्यादातर नहीं दे पा रहा था मेरा पोकेमोन को, लेकिन मेरा जो पोकेमोन था उसको अच्छा खासा डैमेज दे रहा था।
मुझे
सिर्फ एक ही चीज का डर था, मेरा पोकेमोन जो लवंडा पोकेमोन को डैमेज दे रहा था उसको ही देख के मुझे डर लग रहा था कि इसको पूरा क्लियर ना कर दे, पूरा मार ना दे, क्योंकि बहुत ही रेयर ही मिलता है। तो मैं इसके ऊपर एक पास बॉल फेंका तो वो पास बॉल पूरा टूट ही गया। मैं सोचा था आ जाएगा कैप्चर के अंदर, लेकिन पास बॉल उसके बॉडी पे टच भी नहीं हुआ, तोड़ के चला गया। तो मैं और थोड़ी देर के लिए डैमेज करने दिया। फिर मैं और एक पास बॉल दिया तो देखा नौ परसेंट दिखा रहा था उसका कैप्चर पॉइंट, लेकिन फेंकने के बाद वो कैप्चर बॉल भी टूट गया। फिर मैं इसके ऊपर एरो मारा और मेरा पोकेमोन भी इसको मार रहा था। तो इसका जो हेल्थ था ना कम तो हुआ था, मैं सोचा था मर ना जाए इसलिए मैं कैप्चर बॉल फेंक रहा था। दो बार कैप्चर बॉल फेंका, दो ही बार कैप्चर बॉल टूट गया था। तो मेरा पोकेमोन को मेरे पास ले लिया। अब मैं जब कैप्चर बॉल फेंका तब 50 परसेंट पूरा capture rate दिखा रहा था। तो मैं सोच लिया कंफर्म तो मैं हो ही गया कि यह मेरा कब्जे के अंदर आ जाएगा, और फाइनली मेरा कब्जे के अंदर आ गया साइनी पोकेमोन, साइनी लवंडा पोकेमोन। तो इसको पकड़ने के बाद मैं मेरे घर के तरफ निकल पड़ा, मेरा बेस के तरफ निकल पड़ा मैं, क्योंकि अब तो सुबह हो रहा था और यहाँ पर बहुत सारे ऐसा पोकेमोन रहते हैं जैसे कि टोको टोको जैसा जो आकर फूट ही जाता है। तो इसलिए मैं सीधा मेरे बेस की तरफ चल पड़ा और मेरा जब बेस पे आ गया तब तो बहुत अच्छा खासा सुबह हो चुका था। तो मैं घर पे आने के बाद मैं इस लवंडा पोकेमोन को बाहर किया और बाहर करके देखा जो ऐसे नॉर्मल पोकेमोन होता है उससे ये बहुत ही ज्यादा बड़ा है और इसके अंदर कुछ अलग कुछ रेयरली एक अटैक ही है। ऐसा ग्रीन कलर का अटैक तो मैं किसी के पास नहीं देखा था, लेकिन मुझे एक वाटर टाइप का पोकेमोन था उसके पास देखा था। ऐसा अटैक तो है, उसका लेवल था 45 लेवल का और उसके पास ऐसा टाइप का अटैक था, लेकिन ऐसा ग्रीन कलर का नहीं। लेकिन ये लवंडा के पास मैं देख रहा हूँ ऐसा ग्रीन कलर का अटैक, भाई ये बहुत रेयरली लगता है मुझे। और यहाँ पर कुछ बदमाश लोग भी था, तो इन लोगों को मार के खेल खत्म किया, क्योंकि ये लोग मुझे करंट का झटका मार रहा और मुझे ये समझ में नहीं आया मेरा लवंडा क्या कर रहा था।
रहा था।
मेरे ऊपर जब करंट का झटका आया तभी उसका कोई एक अटैक गया, तो कोई ना चलो उसका अटैक गया तो है, लेकिन उसका जो अटैक गया था उस पर तो एक खत्म हो गया था। और अभी जो ये पॉइजन जोन मतलब ये जो अटैक किया इस पर और एक गया और एक ही था, तो उसके पास मैं गया, उसको मैं लकड़ी से, मेरे हाथ से, पिकेक्स से, तो जो भी था मेरे पास उससे मैं इसको मारा, बहुत अच्छे से मारा, मार के खेल पूरा खत्म कर दिया, इसका खेल खत्म। फिर मैं थोड़ी देर के लिए घर पे काम किया, घर पे काम करने के बाद केब के तलाश में निकल गया। तो मेरे सामने एक केब था, इस, इस केब के अंदर 29 लेवल का कोई बॉस था, तो और क्या चला गया बॉस पकड़ने के लिए, क्योंकि अभी तो पावरफुल हो चुका हूँ ना, अभी तो पावर बहुत ज्यादा है ना, जो नया बॉस मिलेगा उसको तो पकड़ूंगा। तो नया बॉस के तलाश पे आ गया, तो यहाँ पर मैं थोड़ा बहुत देखा तो मुझे यहाँ पर एक अलग सा पोकेमोन देखने के लिए मिला जो मेरे पास नहीं था। तो मैं इसको अच्छे से देखा तो ये कोई डार्क टाइप का पोकेमोन था। तो इसके ऊपर मैंने अटैक करने से पहले मेरा पास जो बेकन था उसको मैं बाहर किया, जिसके साथ ये फाइट करेगा उसको बाहर किया और इसके ऊपर मैंने एरो मार दिया और मेरा बीकन भी इसके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया और वो भी मेरे ऊपर कुछ अटैक कर रहा था। डार्क टाइप का पोकेमोन है तो डार्क टाइप का अटैक किया मेरे ऊपर, मेरा शील्ड था, मुझे शील्ड ने बचा लिया। तो मेरा जो बीकन था उसको बहुत अच्छा खासा मारा, उसका इलेक्ट्रिक शॉट इससे बहुत भारी पड़ा, उसका हेल्थ भी बहुत कम हो गया था।
लिया।
तो इसके ऊपर मैंने एक कैप्चर बॉल फेंका, तो कैप्चर बॉल फेंका तो पंद्रह परसेंट दिखाया तो ये बाहर आ गया। तो मैं फिर से उसको डैमेज देना दिया, तो फिर से मैं इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंका और इस बार भी पंद्रह परसेंट कैप्चर पावर दिखा रहा था। लेकिन मेरा जो बीकन था उसका अटैक ये सह नहीं पाया, तो इस बॉल के अंदर ये कैप्चर हो गया। तो इसको कैप्चर करने के बाद मैं केव के अंदर फिर चला गया।
गया।
तो यहाँ पर कुछ बदमाश लोग था, तो इन लोगों से फाइट ना करके मैं इसके पीठ पे चढ़ के सीधा निकल पड़ा, क्योंकि इस इन लोगों के साथ फाइट करूंगा तो फालतू पे टाइम वेस्ट होगा, तो इससे अच्छा मैं यहाँ से चले ही जाता हूँ। तो इससे मैं इसके ऊपर चढ़ा तो ये ऊपर की तरफ लेकर जा रहा था, तो थोड़ा सा सामने गया तो एक छोटा सा केव देखने के लिए मिल रहा था, तो इसके पीठ से नीचे आया और नीचे आने के बाद मैं नीचे नीचे चलाना स्टार्ट किया। तो थोड़ा दूर पे गया तो और भी बहुत सारे पोकेमोन था, लेकिन उन लोगों से मैं इग्नोर मार के गया क्योंकि वो पोकेमोन ऑलरेडी मेरे पास था। तो थोड़ा सा जाने के बाद असली जिस चीज़ के लिए मैं आया, जिस बॉस के लिए मैं यहाँ पर आया था, वो बॉस मुझे देखने के लिए मिल गया। लेकिन ये बॉस और कोई नहीं, ये था मुशांडा। और मुझे केव के बाहर दिखा रहा था 29 लेवल का, बट यहाँ पर जब आया तब मुझे पता चला ये 28 लेवल का है और ये मुसांडा तो आधा जमीन के अंदर भी घुसा है। मुझे लग रहा है ये किसी का मदद चाह रहा है, लेकिन मैं इसके पास गया, मेरे इसको मेरे सामने मतलब, मतलब मेरा पोकेमोन को इसके सामने दिया तो ये पागल जैसा स्टार्ट कर दिया। लेकिन ये ज़मीन के अंदर से बाहर नहीं आ पा रहा था, मुझे लग रहा था ये ज़मीन के अंदर ही घुसा था और इसका ज़मीन के अंदर पे ही मुझे मेरा तो मेरा जो पोकेमोन था उसका अटैक मार रहा था और मैं एरो मार रहा था और ये कहाँ से बाहर भी आ गया मुझे पता नहीं था, ये गिलिच था या फिर ये सच्ची में ज़मीन पे अटैक बैठा था, किसी का हेल्प चाह रहा था वो। लेकिन ये ग्रीन कलर का मुसांडा बॉस मैं पहली बार देखा। हाँ, मुसांडा टू पॉइंट जो इलेक्ट्रिक टाइप का होता है उसको तो मैं जानता हूँ, उसको मैं पकड़ भी लिया था। और ये देखो इसका हेल्थ भी बहुत अच्छा खासा काम कर दिया। तो मैं इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका और मुझे अटैक भी किया था, लेकिन ये एक कैप्चर बॉल के अंदर आने वाला नहीं है, बाहर भी आ गया उड़ते उड़ते। फिर से मैं इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका, सोचा इस कैप्चर बॉल के अंदर भी आ जाएगा, बट इस कैप्चर बॉल के अंदर भी ये नहीं आया, ये मोटा आना ही नहीं चाहता। तो मैं इसके ऊपर दो एक एरो मारा, मारने के बाद मैं फिर से इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका। कैप्चर बॉल फेंकने के बाद मैं सोचा ये बाहर आ जाएगा, बट नहीं, ये इस कैप्चर बॉल के अंदर आ गया। वाह मोटे वाह, तब से कोशिश किया तब नहीं आया, लेकिन अब आ गया। जब इसके ऊपर दो चार फटका पड़ा तब आ गया। तो मेरे सामने कुछ चेस्ट था, उसको मैंने लूटा, उसको मैंने अनलॉक किया। अनलॉक करने के बाद इस केव से मैं बाहर चला गया। सीधा मेरे बेस की तरफ चलना मैंने स्टार्ट किया। फर्स्ट बॉल की मदद से सीधा मैं मेरे बेस पे आ गया। मेरे बेस पे आने के बाद मेरे बेस के नीचे की तरफ थोड़ा सा गया तो वहां पर दो बंदर था, तो उन लोगों के ऊपर मेरे औरसक को भेज दिया फाइट करने के लिए। और इसका पावर तो नेक्स्ट लेवल वाला है। देखो एक बार पे दो दो पाल्स को इसने मार दिया, एक एक बार पे दो बंदर को एक ही झटके पे एक ही अटैक पे मार दिया। इसका जो पावर है बहुत नेक्स्ट लेवल वाला पावर है और ये मेरे फेवरेट पाल में से एक। तो मैं अभी आप लोगों से पूछ ही लेता हूँ, ये जो औरसक है ना, इसका एक नामकरण करना चाहता हूँ मैं, इसका एक नाम रखना चाहता हूँ। तो आप लोग में से जितने भी लोग यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो, आप लोगों से मैं पूछ रहा हूँ, ये इसका एक जबरदस्त एक खतरनाक देख के नाम दो, इसका जैसा पावर है ऐसा ही टाइप का नाम आप लोग मुझे बताओ कमेंट बॉक्स के अंदर। आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर जब इसका नाम लिखोगे तब नाम लिखने के टाइम हैशटैग देकर इसका नाम लिखना। ऐसा पावर तो आप लोग देखो, एक ही झटके पे ये सबको मार देता है, बहुत पावरफुल है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ, मैं आप लोगों का ही किसी एक का नाम देने वाला। तो आप लोग में से जितने भी लोग यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो, कमेंट बॉक्स के अंदर हैशटैग देखकर आपका फेवरेट एक नाम कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना, जिससे मैं इसका नामकरण कर सकता हूँ। और इसका नामकरण होने के बाद इसको मैं और औरसक करके नहीं बुलाऊंगा, आपका जो नाम होगा उसी नाम पे मैं बुलाने वाला। तो आप जल्दी से कमेंट करो, मेरा नजर कमेंट बॉक्स के अंदर ही है, मैं देख रहा हूँ कितने लोगों का कमेंट आ रहा है और कितने लोगों ने कैसा क्या नाम दिया। तो मैं तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसका नाम तो जरूर दे दूंगा। फिर उसके बाद मेरे घर पे आया, घर पे आने के बाद मेरा आर्मर को थोड़ा सा ठीक किया, मैंने एक ड्रेस को चेंज किया, पोकेमॉन्स को कलेक्शन पे जाकर पोकेमॉन्स पे थोड़ा सा चेंजिंग कर लिया, वाटर टाइप का पोकेमॉन लिया, क्योंकि अब मुझे फाइट करने के लिए जाना है एक आग टाइप का पोकेमॉन, उसका नाम है सुजाकू। हाँ, ये एक आग टाइप का पोकेमॉन है और इसके साथ कोई वाटर टाइप का पोकेमॉन ही फाइट कर सकता है। तो मैं निकल पड़ा इसके साथ फाइट करने के लिए, इसको पकड़ने के लिए। अभी तक मैं इसको पकड़ा नहीं हूँ, तो इसको पकड़ूंगा तब तो और भी पावर आएगा। और कुछ ग्रास टाइप का पोकेमॉन होगा तो उसके साथ इसका फाइट बहुत अच्छा खासा चलेगा। ये ग्रास टाइप का पोकेमॉन को बहुत अच्छा खासा मार सकता है क्योंकि ये आग टाइप का पोकेमॉन है। तो निकल पड़ा मैं इसको पकड़ने के लिए, इसका बेस के तरफ, इसका घर के तरफ, ये जहां पर रहते हैं।
ये बेचारा बहुत मस्त खुशी खुशी पे यहाँ पर उड़ रहा था और इसको पता ही नहीं था इसका मौत इसके सामने आ चुका है, इसको पकड़ने के लिए कोई आ चुका है। तो इसके ऊपर मैंने एरो मार दिया और मेरा वाटर टाइप का पोकेमोन इसको बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था। मैं तो सोचा था इसको डैमेज देगा अच्छा खासा, लेकिन मुझे इतना भी नहीं पता था कि इतना अच्छा खासा डैमेज देगा। और इसका जो लेवल है 45 लेवल का पोकेमोन है और इसको इतना तगड़ा डैमेज देगा, सच्ची में बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा है। और ये मुझे मारने के लिए भी आ रहा था, मेरे ऊपर बहुत सारे अटैक भी कर रहा था, बट मैं इसका अटैक डॉच कर रहा था, दूर जा रहा था। इसके जैसा पोकेमोन तो मैं बहुत सारे देखा था, बहुत सारे अभी भी है, लेकिन इसके जैसा इतना बड़ा नहीं है। ऐसे भी ये एक बॉस है, बॉस का साइज थोड़ा सा बड़ा भी होता है और बहुत अलग-अलग बहुत पावरफुल अटैक भी होता है। इसका जैसा इसका डुप्लीकेट तो है, लेकिन इसके जैसा इतना बड़ा नहीं है। और ये एक बॉस है 45 लेवल का, तो मेरा अटैक पर अटैक आ ही रहा था, इसके ऊपर मार रहा था और ये सुजाकू मुझे मारने का कोशिश भी कर रहा था, लेकिन टच नहीं कर पा रहा था। और सुजाकू का ज्यादा हेल्थ भी नहीं था, 4000 का हेल्थ था। तो सुजाकू ने एक तगड़ा अटैक किया था मेरे पोकेमोन के ऊपर, तो मेरा पोकेमोन को बचाने के लिए मैंने इसको भेजा। देखा इसका पावर कैसा है, मैं देखा तो इसके जैसा पावर नहीं था, वाटर टाइप का पोकेमोन के जैसा पावर नहीं था, तो इसलिए इसको चेंज करके मैं इस वाटर टाइप का पोकेमोन को ही भेज दिया। और ये सुजाकू का लेवल था 45 का, और मेरा जो वाटर टाइप का पोकेमोन था ये ड्रैगन पोकेमोन, मेरा जो ड्रैगन वाटर पोकेमोन था उसका भी लेवल 45 था। तो ड्रॉ ड्रॉ चल रहा था, पूरा वर्सेस वर्सेस चल रहा था। तो मेरा पोकेमोन का मैं बहुत सारे मेरा पोकेमोन को बचा रहा था, उसका डॉट से, उसका अटैक से मैं बहुत सारे बार बहुत बार बचाया। तो इसके साथ उसका फाइट बहुत लंबा टाइम तक चला, बहुत देर तक चला। मैं मेरा पोकेमोन को बहुत बार बचाया, मेरा पोकेमोन उसको बहुत बार मारा। सुजाकू मुझे मारने का बहुत कोशिश किया, आग टाइप का और भी बहुत सारे बॉल टाइप का अटैक मेरे ऊपर कर रहा था, लेकिन मैं उसका अटैक से बहुत आराम से डॉज और मेरा जो वाटर टाइप का पोकेमोन था सुजाकू को बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था। तो ऐसा फाइट बहुत देर तक चला। चलते चलते मेरा जो पोकेमोन था वाटर टाइप का पोकेमोन, इसको जैसा डैमेज दे रहा था, मुझे देखा अभी सर ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसको हराने के लिए, बहुत अच्छा खासा डैमेज दिया। और मैंने देखा इसका जब हेल्थ कम हो चुका है, सुजाकू का जब हेल्थ कम हो चुका है, तब मैं उसके ऊपर एक कैप्चर बॉल और सुजाकू के अटैक से मैं पूरा ही आगा हो चुका था। तो एक कैप्चर बॉल फेंका, तीन परसेंट दिखा रहा था, तो लेकिन इस कैप्चर बॉल के अंदर नहीं आया। तो फिर से मैं और एक कैप्चर बॉल फेंका, तो मैं सोचा था इस कैप्चर बॉल के अंदर नहीं आएगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम लिया, कैप्चर बॉल हिला और ये फाइनली कैप्चर बॉल के अंदर आज गया और कब्जे हो हो गया मेरा। <laughs> मैं जब सोचता हूँ कोई नहीं आएगा तब आ जाते हैं, और जब सोचता हूँ आएगा तब कोई नहीं आता। तो फाइनली हम लोग के फैमिली के अंदर, हम लोग के टीम के अंदर और एक बॉस 45 लेवल का आ गया, हम लोगों का फैमिली का एक हिस्सा फिर से बन गया। ये है फायर टाइप का पोकेमॉन। अब जब भी किसी ग्रास टाइप का पोकेमॉन के साथ फाइट करने के लिए जाऊंगा तो इस सुजाकू के साथ लेकर जाऊंगा, सुजाकू को साथ लेकर जाऊंगा और उसके साथ उसका फाइट लगाऊंगा। तो इसको पकड़ने के बाद सीधा निकल पड़ा मेरे बेस की तरफ, मेरे घर की तरफ चलना स्टार्ट किया। यहाँ पर और कोई पोकेमॉन नहीं है जो मेरे पास नहीं है, सबको पकड़ के रखा हूँ, सिर्फ इसको ही मैं आया था पकड़ने के लिए, तो और कोई काम नहीं था। तो सीधा निकल पड़ा इसको, मतलब इसको पकड़ने के बाद सीधा निकल पड़ा मेरे बेस की तरफ। मैं फास्ट ट्रेवल की मदद से मेरा बेस के अंदर, मेरा घर के अंदर चला गया। बेस के अंदर आने के बाद मैं पाल्स लेवल से मैं उस सुजाकू को मेरे पास लिया और लेने के बाद देखा इसका फोर्टी लेवल है तो इसका सैडल मैं देखने के लिए टेक्नोलॉजी के अंदर गया तो देखा इसका जो सैडल है बहुत नीचे 40 लेवल पे इसका सैडल अनलॉक होने वाला है। तो अभी तो इसको मतलब इसके पीठ पे चढ़ के उड़ने का कोई सपना नहीं रहा, क्योंकि इसका जो सैडल है बहुत दूर तक 40 लेवल मुझे कंप्लीट करना था, तब मेरा 40 लेवल होगा तब उसका सैडल अनलॉक होगा। बाप रे, मेरा 40 लेवल कंप्लीट होते होते उसका तो 50 लेवल कंप्लीट हो ही जाएगा शायद। <laughs> तो सुजाकू को पकड़ने के बाद सीधा जाकर मैं सो गया था। सोकर सुबह किया, सुबह करने के बाद आज सुबह जाने वाला हूँ अनुबेस को फाइट करने के लिए। सीधा सुजाकू से अनुबेस के ऊपर मैं जम करा। हाँ अब जाने वाला हूँ अनुबेस के साथ फाइट करने के लिए। शायद आप लोग यहाँ तक इंतजार कर रहे हो इसी चीज के लिए, इसी चीज के लिए आप लोग यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो कि कब होगा अनुबेस के साथ फाइट। तो टाइम आ चुका है, जा रहा हूँ अब अनुबेस के साथ फाइट करने के लिए। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, पॉपकॉर्न वगैरह लेकर बैठ जाओ अनुबेस के साथ फाइट लिख देख। अनुबेस एक ग्राउंड टाइप का बहुत तगड़ा बहुत पावरफुल पोकेमोन है।
के लिए।
एक अनुबेस तो है मेरे पास, क्योंकि मैं एक अनुबेस को अंडे से बाहर किया था। अनुबेस का काम करने का जो स्पीड है बहुत फास्ट काम करता है और अनुबेस के अंदर पावर भी बहुत अच्छा खासा है। लेकिन बॉस अनुबेस को पकड़ूंगा तो और भी ज्यादा अच्छा खासा हो जाएगा, क्योंकि बॉस अनुबेस मेरे पास आ जाएगा तो मैं बहुत सारे बहुत आसानी से और भी बहुत सारे तगड़ा तगड़ा बॉसों के साथ फाइट करके मैं इसको जीत सकता हूँ, मतलब उन बॉक्स को पकड़ सकता हूँ। इस अनुबेस को मैं मुझे मिल जाएगा तो, तो सीधा निकल पड़ा अनुबेस को पकड़ने के लिए। तो फटाफट जाने के बाद मैं अनुबेस के पास खड़ा हो गया और अनुबेस को थोड़ा बहुत हाई हेलो करना स्टार्ट कर। इसको मैं दो दो बार हाई हेलो किया, बट ये मेरे तरफ आंख उठा के भी नहीं देखा, इग्नोर मार के जा रहा था और धीरे धीरे चल रहा था। लग रहा था क्या हो चुका है इसका, लग रहा है इसका कोरोना वायरस हो चुका है। तो ये मेरे तरफ नहीं देखा, इसलिए मैं इसके ऊपर मार दिया हेड के ऊपर एरो, और ये कितना आराम से मेरा एरो को डॉज कर लिया यार, कितना फास्ट है ये। तो मेरा हाथी को मैंने भेज दिया और मेरा हाथी को मरने के बजाय मेरा पीछा आ रहा था, इसलिए तो अनुबेस के साथ फाइट करने पे इतना टफ होता है, अनुबेस को मारने पे इतना टाइम लगता है, क्योंकि अनुबेस मेरा पीछा नहीं छोड़ता। जो बॉस रहता है, जिसका जो ट्रेनर रहता है उसको ही मारता है, क्योंकि पता है उसको मैं मर जाऊंगा तो मेरा पोकेमोन भी मर जाएगा।
जो
और मेरा जो हाथी था वहां पर खड़ा होकर उसका ग्लीच हो चुका था, वो वहां पर खड़ा था, अनुबेस उसको मार रहा था और अनुबेस मेरे ऊपर कितने सारे अटैक कर रहा था। और एक फास्ट पोकेमोन है, ये बहुत ज्यादा फास्ट पोकेमोन है, इसके साथ मैं भाग भी नहीं सकता क्योंकि इसका भागने का स्टाइल भी, भागने का पावर भी बहुत ज्यादा है। तो मेरा सुजाकू को मैंने भेज दिया, तो मैं सोचा सुजाकू अच्छा खासा मारेगा, लेकिन सुजाकू तो एक फायर टाइप का पोकेमोन है, इसको मारने के लिए कोई घास टाइप का पोकेमोन को भेजना पड़ेगा, क्योंकि बस एक ग्राउंड टाइप का पोकेमोन है।
अनु
तो मेरा सुजाकू बहुत अच्छा खासा डैमेज खा रहा था, तो मैंने वाटर टाइप का पोकेमोन भी भेज दिया, क्योंकि मेरे पास ग्रास टाइप का पोकेमोन अच्छा कोई नहीं था, कोई बॉस या फिर कोई तगड़ा पोकेमोन नहीं था। तो मैं वाटर टाइप का पोकेमोन का भेजा, मेरा वाटर टाइप का पोकेमोन भी यार इसके पास मार खा लिया। मेरा वाटर टाइप का पोकेमोन ऐसा मार खा क्या उसका ग्लीजी हो गया, तो इसलिए मैं वाटर टाइप का पोकेमोन को छोड़ के मैं मेरा और सक को भेज दिया।
अनुबेस के साथ फाइट करने के लिए, लेकिन अनुबेस मेरा और का जो अटैक था उससे बच गया और ये सीधा मेरे तरफ़ भागना स्टार्ट किया और मेरे ऊपर अटैक भी बहुत अच्छा खासा कर रहा था, बट मैं बहुत जल्दी जल्दी डॉच करके भाग रहा था, बहुत जल्दी जा रहा था, लेकिन इसके पास मेरा जो भी पोकेमोन था बहुत तगड़ा डैमेज कर रहा था, बहुत अच्छा खासा मार खा रहा था। और भी तो बहुत सारे बॉस था, और भी तो बहुत सारे बॉस के साथ मैंने फाइट किया। वो लोग कभी जब फाइट करता है किसी पोकेमोन के साथ फाइट करता है तो सिर्फ़ पोकेमोन के साथ ही फाइट करता है, मुझे मारता है तो सिर्फ़ मुझे ही मारता है, लेकिन अनुबेस ऐसा नहीं था। अनुबेस मुझे भी मार रहा था, मेरा पोकेमोन को भी मार रहा था। मेरा सील्ड का तो पूरा हालात ही खराब कर दिया था। मेरा अनुबेस जो था, मतलब मेरा अनुबेस नहीं, वो उसका अनुबेस है, वो किसका अनुबेस है पता नहीं, लेकिन मेरे पास आने का उसका तो मन नहीं है। मैं फिर से मेरा हाथी को भेजा था। मेरा हाथी एक था जो घास टाइप का पोकेमोन था, लेकिन मेरा हाथी भी बहुत तगड़ा मार खा रहा था। अनुबेस का इस शॉट से मेरा हाथी बहुत अच्छा खासा डैमेज हो चुका था। तो मेरा हाथी को मैं फिर से घुसा लिया और घुसाने के बाद मेरा और को मैंने फिर से भेज दिया, जिससे उसको थोड़ा बहुत डैमेज कर सके। और कोई डैमेज कर रहा था तो मेरा वो हाथी थोड़ा बहुत डैमेज कर रहा था। और अनुबेस का बहुत सारे अटैक मेरे पास आया। अनुबेस खुद आ रहा था भाग के, मेरा सील्ड तो तोड़ ही चुका था एक बार, तो मेरा सील्ड ऑलरेडी वो तोड़ चुका है। और बहुत सारे भाई ये मुझे उंगली दिखाता है, इस साले हरामखोर उंगली दिखा के बोल रहे हैं आजा आजा फाइट लग जा उसके साथ। और मेरा हाथी का खेल खत्म हो चुका है और अभी तक मेरा एक पोकेमोन तो ऑलरेडी मर गया और अभी तक मैं अनुबेस का आधा हेल्थ भी खत्म नहीं कर पाया। पूरा सबको मार रहा है यार। सुजाकू को भेजा, मैं सोचा सुजाकू अच्छा खासा मारेगा, लेकिन सुजाकू तो एक फायर टाइप का पोकेमोन है और ये मेरे पास आ रहा है और बहुत सारे अटैक कर रहा है, लेकिन मैं इससे डॉच कर रहा हूँ यार। मेरा सुजाकू इसको बहुत अच्छा खासा मार रहा था और पीछे से सामने से साइड से सब लोग मुझे मार रहा था, एक अनुबेस मुझे मार रहा था, साइड से पीछे से जितने भी पोकेमोन था सब लोग मेरा पीछे लग रहा था और अनुबेस का अटैक मेरे ऊपर आ रहा था। अब और कुछ कर नहीं सकता, मेरा सील भी टूट गया है, अब मैं और कुछ नहीं कर सकता। अब मुझे भागना ही पड़ेगा, मुझे घर जाना ही पड़ेगा, अब मुझे घर के लिए चला जाना ही पड़ेगा, क्योंकि इसके साथ और फाइट नहीं कर सकता मैं, क्योंकि एक तो अनुबेस मार रहा है साइड से और भी आठ दस जो पोकेमोन से वो सारे भी मुझे मार रहा है और अनुबेस का हेल्थ मैं कम ही नहीं कर पाया। मैं अनुबेस का हेल्थ कम कर पाता तब तो मैं यहाँ पर रहता ना, तब तो मैं यहाँ पर सर्वाइव करके रहूंगा ना। मेरा जितने भी पोकेमोन था वो सारे को मार ही रहा था। तो मैं इस पक्षी को भेजा, ये क्या ही कर सकता है, अनुबस का एक अटैक से ये खत्म हो जाएगा। <laughs> जो सोचा वो यही हो गया कि मेरा जो ये पोकेमोन था इसको अनुबस ने एक फटका मारा तो इसका खेल खत्म। और मेरे इतने सारे पोकेमोन को मारने के बाद भी अनुबस को शांति नहीं मिला, वो मेरे पीछे पीछे भागते होकर आ रहा था। मैं तो पूरा ही डर चुका था कि अनुबस मेरा घर तक आ जाएगा, कि यहाँ तक आ गया और यहाँ तक मेरे ऊपर अटैक कर रहा था, फिर भी मैं बच रहा था। मैं सोचा ये मेरे घर तक ही आ जाएगा, क्योंकि उसके बेस से, उसका मूर्ति के पास से, उसका स्टैचू के पास से मैं बहुत दूर तक आ गया और ये यहाँ पर आ गया था। मैं सोचा था ये, ये मेरे पीछे पीछे घर चला जाएगा यार, घर पे जाकर मेरे पास मुझे घर से मार के आएगा। लेकिन थोड़ी दूर पर गया तो चला गया था, भाग गया था, इसके जो नाम दिखा रहा था वो भी दूर हो चुका था। और मेरे पास ऐसा कोई भी पोकेमोन नहीं है जिसके पीठ पे चढ़ के या फिर जिसको पकड़ के मैं उड़ते उड़ते जाऊँगा, सबको ही मार दिया था मैं। मैं ही मार दिया था यार, मैं भेजा था उन लोगों से फाइट करने के लिए। अब मुझे कोई एक घास टाइप का अच्छा और बॉस पोकेमोन मुझे चाहिए जो अनुबिस के साथ फाइट कर सके। तो मैं सीधा घर की तरफ निकल गया, मैं सीधा घर की तरफ चलना स्टार्ट किया। अब तो मुझे सीधा भागते हुए ही जाना पड़ेगा फास्ट लेवल तक, क्योंकि मेरे पास कोई पक्षी नहीं है जिसके पीठ पे चढ़ के या फिर जिसको पकड़ के मैं उड़ते उड़ते जाऊँगा। सब तो मर ही चुका है, मुझे अब घर पर जाना पड़ेगा, इन लोगों को रिवाइव करना पड़ेगा, मतलब इन लोगों को अच्छे से ठीक करना पड़ेगा, ये लोग सब तो मर ही चुका है। तो मैं सीधा घर की तरफ निकल पड़ा और अब मुझे कोई बॉस पकड़ना पड़ेगा। तो मुझे पता था लिली एंड लाइला था जो एक ग्राउंड टाइप का, सॉरी घास टाइप का पोकेमोन था, तो उन लोगों को ही पकड़ के लेकर आना पड़ेगा, तभी मैं अनुबिस के साथ फाइट कर सकता हूँ। और वो लोग है टावर का एक बॉस, तो उन लोगों को पकड़ने के लिए जाना पड़ेगा। तो मैं सीधा घर पे चला गया और घर पे जाने के बाद मैं उन लोगों को पकड़ने के लिए तैयार हो गया। वेस्ट वगैरह लगा लिया, पाल्स बॉल वगैरह सब कुछ मेरे पास है, कैप्चर बॉल्स वगैरह सारे सारे चीज है। तो मैं आ गया बर्फ टाइप पे, इस जगह पे, इस टावर के अंदर ही है लिली एंड लाइला। तो सीधा गया उन लोगों के पास, उन लोगों के घर के पास, उन लोगों के घर के दरवाजे के सामने, और जाने के बाद उन लोगों के घर के अंदर घुस गया। जैसे सब लोगों को स्वागत करता है ये लोग, जब उन लोगों के घर पे पहली बार कोई घुसता है, ट्रेलर दिखा के वो लोग स्वागत करता है, आ जाओ आ जाओ फाइट करो, मार खा के जाओ, जैसे स्वागत करता है। ट्रेलर दिखा के ये लोग भी मुझे ट्रेलर दिखा के स्वागत किया, ट्रेलर वगैरह दिखाया, हाँ ये सूजा मतलब ये लिली है, वो लाइला है, सब कुछ मुझे दिखा दिया। दिखाने के बाद इन लोगों को ट्रेलर खत्म और गेम स्टार्ट, मतलब फाइट स्टार्ट। तो मैंने भेज दिया मेरा कछुआ टाइप का पोकेमोन को, मेरा कछुआ को ये था आग टाइप का और ली था ग्राउंड टाइप, सॉरी घास टाइप का। तो इसके साथ उसका फाइट तगड़ा चला। मेरा जो पोकेमोन था पूरा स्क्रीन हिला हिला के फाइट मार रहा था, लावा शॉट वगैरह आग निकाल के मार रहा था उसको, बहुत अच्छा खासा बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था मेरा ये जो फायर टाइप का पोकेमोन था। अभी भी तो बहुत सारे और भी हाई लेवल का फायर टाइप का पोकेमोन है, मैं तो सिर्फ इसको ही भेजा। और लिली एंड लाइला का हेल्थ भी ज़्यादा नहीं था,
सिक्सटी नाइन थाउजेंड का हेल्थ है। और मैं तब से लिली एंड लाइला लिली एंड लाइला कर रहा हूँ, इनका नाम है लिली एंड लाइली।
तो मेरा जो पोकेमोन था इसको बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था, इसका डैमेज देख के तो मुझे लग गया ज़्यादा देर तक टाइम नहीं लगेगा। और मेरे पास बहुत सारे हाइपर स्पीयर और भी बहुत सारे तगड़ा तगड़ा कैप्चर बॉल में बना के लेकर आया था। और लिली का जो अटैक था मेरे ऊपर बहुत सारे लगा, बहुत सारे अटैक कर रहा था, लेकिन ज़्यादातर अटैक मैं डॉज ही कर रहा था। मेरा जो पोकेमोन था उसको बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था और हाँ वो लिली भी इसको मार रहा था, लेकिन उतना अच्छा नहीं है, मेरा पोकेमोन तगड़ा मार रहा था। अब मैं भेजा सुजाकू को, जिसका लेवल था 49 सॉरी 45 लेवल का, और सच्ची में सुजाकू बहुत तगड़ा बड़ा डैमेज दे रहा था, बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था। फायर जितने भी डैमेज था बहुत अच्छा खासा था। और मेरा सुजाकू के ऊपर वो लिली अच्छा खासा अटैक लगा नहीं पा रहा था, मतलब टच ही नहीं कर पा रहा था, वो सब कुछ साइड से ही जा रहा था, गुजर रहा था, उसके ऊपर लग नहीं रहा था। तो मेरा जो सुजाकू था उसको बहुत अच्छा खासा डैमेज दे रहा था, उसके ऊपर आग लगा दिया था, उसका आग से भी 20-30 करके डैमेज आ रहा था। और मेरा सुजाकू का डैमेज तो एक एक डैमेज तो
200 प्लस डैमेज था, बहुत तगड़ा डैमेज दे रहा था। तो इसके साथ बहुत देर तक फाइट चला, मैं बहुत सारे बहुत सारे आग टाइप का पोकेमोन को भेजा, मेरा साक को भी भेजा, और साक भी इसको इलेक्ट्रिक का बहुत सारे झटका मारा, और और साक का हेल्थ मतलब और साक तो एक एक बार पे दो दो हज़ार डैमेज दे रहा था।
और
तो और साक के साथ भी बहुत देर तक डैमेज चला, बहुत देर तक फाइट चला। जब मैं देखा लिली एंड लाइली का जो हेल्थ है बहुत अच्छा खासा कम हो चुका है, अब मैं इसको कैप्चर कर सकता हूँ।
तो
मेरा जो और था इसको मेरे पास ले लिया, मेरे पास लेने के बाद मैं इनके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका। तो ये कैप्चर बॉल तो आने वाला तो नहीं था और इसका हेल्थ थोड़ा बहुत था, तो मैं इसको एरो मारना स्टार्ट किया। अब क्या, क्योंकि अब मैं मेरा पोकेमोन भेजूंगा तो आराम से इसको एक ही झटके पे मार देगा, इसलिए मैं इसको एरो मारना स्टार्ट किया। इसको एरो से मार रहा था और मेरा जो कलर का बॉल था कैप्चर बॉल मैं उसके ऊपर फेंक रहा था तो टूट ही रहा था, तो इसलिए मैं कैप्चर बॉल फेंका नहीं, क्योंकि मुझे पता था इस कैप्चर बॉल के अंदर आने वाला नहीं है और अभी भी बहुत हेल्थ था।
जो उस
तो मैं इसके इसको ऊपर बहुत सारे एरो मार रहा, एरो मारते जहाँ मैं इसके ऊपर बहुत सारे एरो मारा, हेड के ऊपर मार रहा था, उसका हेड के ऊपर जो लड़की रहता था उसके ऊपर भी मार रहा था, तो अच्छा खासा डैमेज मिल रहा था। मैं एरो से जब मार रहा था तो ये मेरे ऊपर तो सच्ची में एक एक भी अटैक नहीं लगा पाया था। मैं सारे के सारे अटैक से डॉच हो रहा था और ये मुझे मारने का बहुत ज्यादा कोशिश किया, मेरे ऊपर मेरे पीछे पीछे भागा, बहुत सारे अटैक भी किया लेकिन टच नहीं कर पाया। मैं बहुत देर तक इसके ऊपर एरो मारा, मेरे मैं इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंका, कैप्चर बॉल तो मतलब टूट ही जा रहा था, तोड़ के टूट टूट हो रहा था। मैं बहुत सारे हाई पर बॉल भी फेंका था लेकिन ये आने का नाम ही नहीं ले रहा था। बहुत देर तक मैं अभी तक हार नहीं मारा, क्योंकि मेरे मेरे पास अभी भी दो मिनट का टाइम था। दो मिनट पे मैं अभी तक इसके साथ फाइट कर सकता हूँ। जब ये एक मिनट के रहेगा, एक मिनट के अंदर मैं तब पोकेमोन भेज दूंगा, इसको मार देगा। लेकिन ये कैप्चर पे नहीं आ रहा है। मुझे लग रहा है जो अपडेट आया था रिसेंटली, जो अपडेट आया था उस अपडेट के अंदर जितने भी बॉस था उन सारे बॉस को पकड़ना बंद कर दिया गया है। मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि देखो अब तो कैप्चर पर्सन तो दिखाना चाहिए था ना, अभी तक एक भी थोड़ा सा भी कैप्चर पॉइंट भी नहीं दिखाया। तब से मैं इसके ऊपर एरो मार रहा हूँ और मेरे ऊपर ये बहुत सारे अटैक कर रहा था। और मुझे ऐसा ही लग रहा है कि अब ये जो अपडेट आया था, इस अपडेट के बाद से जितने भी टावर की बॉस है उन सारे टावर के बॉस को किसी को भी पकड़ में नहीं आ रहा है, वो सारे को पकड़ना बंद कर दिया गया है, उनको पकड़ नहीं सकते, सिर्फ हम उसको मार के हरा ही सकते हैं। क्योंकि देखो अब तक तो पकड़ पे आना चाहिए था ना, देखो 500 हेल्थ हो चुका है, अब थोड़ा सा एक परसेंट भी तो कैप्चर पॉइंट दिखाना चाहिए था, लेकिन नहीं दिखा रहा है यार। कितने सारे एरो मारा, इसको मैं एरो से ही लग रहा है मैं मार दूंगा, और ज्यादा टाइम भी नहीं है, एक मिनट ती, तीस सेकंड का टाइम है, तो मैं और थोड़ा देर के लिए और भी थोड़ा बहुत हेल्थ कम किया, हंड्रेड तक हेल्थ करूंगा इसका, फिर मैं इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंकूंगा। कितना सारे कैप्चर बॉल फेंका, लेकिन कैप्चर बॉल के अंदर आने का नाम ही नहीं लिया, सिर्फ कैप्चर बॉल के ऊपर लग रहा है और टूट के चला जा रहा है। कैप्चर बॉल फालतू पे मेरा वेस्ट हो रहा है, मेरे कैप्चर के अंदर ये आएगा कैसे यार, कैप्चर बॉल इसके ऊपर टच ही नहीं हो रहा है तो कैप्चर बॉल कैसे होगा। मुझे लग रहा है यार टावर के जितने भी बॉस है उन सारे बॉस को पकड़ में नहीं देगा, मतलब पकड़ने के लिए नहीं देगा, उन लोगों को बंद कर दिया गया है। तो अब मैं और ज्यादा टाइम नहीं था, फोर्टी सेकंड टाइम था, तो इसलिए मेरा जो ओरसाक था, मैं उसको भेज दिया था फाइट करने के लिए और मेरा ओरसाक का एक डैमेज पे, एक अटैक पे खेल खत्म।
देखो देखो कैसे मिट्टी पे लेटा गिरा है। यार मेरे कैप्चर पे आ जाता तो इतना सब देखना तो नहीं पड़ता ना तुझे। और मैं बाहर आ गया और बाहर आने के साथ साथ मुझे सौ सौ करके डैमेज दे रहा था क्योंकि रात हो चुका था और मेरे पास ऐसा कोई वेस्ट नहीं था जो मुझे अच्छा खासा डैमेज से बचा सके। और ठंड, मुझे इतना ठंड लग रहा था, इतना कोल्ड लग रहा था कि मुझे एक एक बार पे सौ सौ करके डैमेज लग रहा था। मैं फायर टाइप का पोकेमोन को बाहर करने के लिए पूरा रेडी था, लेकिन क्या कर सकता हूँ, मेरा जो फायर टाइप का पोकेमोन था वो बाहर आने का नाम ही नहीं लिया। मैं पूरा ही डेड, पूरा ही क्लियर हो गया, मैं मरा तब वो बाहर आया। <laughs> वाह क्या सीन है भाई, बॉस को मार के आया लेकिन मरा नहीं, एक कोल से मैं मर गया। यार क्या ही कर सकता हूँ। तो सीधा जाकर मैं सबसे पहले सो गया, सो के सुबह किया। सुबह करने के बाद फिर मैं थोड़ा बहुत मेरे लिए जो ठंड का जो ड्रेस होता है उसको बनाया। उसको बनाने के बाद मैं फिर से इस जगह पे आया। आने के बाद मेरा जो जितने भी ड्रेस था, जितने भी जो सामान था उन सारे को उठाया। उठाने के बाद मेरे वेस्ट के अंदर, मतलब मेरा बेस के अंदर मैं फिर से वापस आ गया। अब मैं सोच लिया अब कुछ कर नहीं सकते, अब मुझे ब्लीडिंग करके बाहर करना ही पड़ेगा लैली को या फिर लाइला को, वो जो भी था उसको बाहर करना पड़ेगा। मेरे पास ब्लीडिंग फार्म तो है, अब मुझे ब्लीडिंग करके उसको बाहर करना पड़ेगा क्योंकि वो बॉस का टावर, टावर का एक बॉस है और वो कब्जे के अंदर नहीं आ रहा है, कैप्चर बॉल के अंदर नहीं आ रहा है, तो कुछ कर नहीं सकता ना, मुझे ब्लीडिंग करके बाहर करना ही पड़ेगा। अब तो वो नहीं आ रहा है तो कुछ कर नहीं सकते। लिली एंड लाइली, मुझे तो अनुबेस को पकड़ना ही है।
और
अनुबेस को पकड़ने के लिए ग्रास टाइप का एक पोकेमोन की जरूरत है, तो लाइली को तो पकड़ना ही पड़ेगा। लाइली एंड लिली, उसको लिली एंड लाइली तो मिलेगा नहीं, लेकिन उसका जो पोकेमोन है उसको तो मुझे मिल जाएगा। ब्लीडिंग करके मैं उसको बाहर कर सकता हूँ। तो मुझे अनुबेस को पकड़ना है यार, मुझे ब्लीडिंग करवाना है। तो ब्लीडिंग करने के लिए मैं एक मुशांडा और ये जो ग्रास टाइप का पोकेमोन था इसको दे दिया। ये दोनों ब्लीडिंग करेगा और एक, एक लाइली निकल के आ जाएगा। और इन लोगों को केक देना पड़ेगा तभी ये लोग अंडा देगा। तो एक मेरे पास केक था, तो केक को लेकर आकर इन लोगों के डिब्बा के अंदर दे दिया और थोड़ी देर के अंदर इन लोगों ने एक अंडा भी दे दिया। और इस अंडे को लेकर मैंने इंक्यूबेटर के अंदर दे दिया। टाइम तो लग रहा था लेकिन फिर भी हो गया और इसको मैंने हैच कर लिया। हैच करने के बाद निकल गया लाइली। लाइली पोकेमोन मेरा निकल गया। और ये है एक ग्रास टाइप का पोकेमोन। इसका लेवल में बहुत अच्छा खासा इंक्रीज करूंगा, इसका हेल्थ में बहुत अच्छा खासा कर दूंगा और कर दूंगा तो ये अनुबेस के साथ फाइट कर सकता है क्योंकि ये एक ग्रास टाइप का पोकेमोन है और ये थोड़ा पावरफुल है क्योंकि टावर का पोकेमोन है। आप लोग समझ पा रहे हो ना, एक टावर का बॉस है। हाँ सिर्फ उसके पीठ पे वो लड़की बैठा नहीं है। फिर सारे चीज तो सेम ही है, तो और क्या, लड़की की जरूरत नहीं है, ये पोकेमोन मिल जाएगा तो उस पर काम चल जाएगा। तो फिर इसको लेने के बाद मैं निकल पड़ा एक आइलैंड की तलाश पे, जिस आइलैंड के अंदर बहुत ही रेयर, बहुत ही यूनिक यूनिक सा पोकेमोन स्पॉन होता है। इसी जगह पे, किसी और किसी जगह पे नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको उस आइलैंड के अंदर ही जाना पड़ेगा। तो मैं उस आइलैंड की तलाश पे निकल गया। मेरे पास पाल्स बॉल, पोकेमोन्स में उड़ने वाला एक पोकेमोन भी ले लिया था। इसको बीकन को लेकर मैं उड़ते उड़ते जा रहा था क्योंकि बीकन का जो उड़ने का स्पीड है बहुत अच्छा खासा है। और आप लोग सामने देख पा रहे हो वो जो आइलैंड, सिर्फ वो एक ही आइलैंड है उस जगह पे, छोटा सा जगह है, ज्यादा जगह नहीं है, थोड़ा सा इतू सा जगह पे
वहाँ पर बहुत रेयर बहुत पावरफुल पावरफुल पोकेमोन रहता है। तो वहाँ पर जो जो पोकेमोन मुझे देखने के लिए मिलेगा, जो पोकेमोन मेरे पास नहीं है वो सारे पोकेमोन मैं पकड़ के लेकर आऊँगा, क्योंकि मुझे अनुबेस को हराना है यार। अनुबेस को हराने के लिए जो करने की जरूरत होगा कर लूंगा यार। आप लोग भी बताओ कोई ट्रिक वगैरह कुछ तो बताओ जिससे मैं अनुबेस को मार सकता हूँ।
तो यहाँ पर एक फास्ट ट्रेवल था, इसको मैंने अनलॉक किया। अनलॉक करने के बाद सीधा निकल पड़ा।
तो ये जो जगह था, इस जगह का नाम था नंबर टू व्हाइट लैंड सेंचुरी। मतलब अभी भी दो जगह है जो है नंबर वन और नंबर थ्री। मैं सीधा नंबर टू पे आया हूँ। मुझे कैसा पता होगा यार नंबर टू है ये, मुझे पता होता तो मैं नंबर वन पे जाता ना। तो मुझे ये पास पे दिखा तो मैं इस जगह पे आ गया है। नंबर टू है, अभी भी नंबर थ्री और नंबर वन है, तो उन जगह पे भी मैं जाऊंगा, आप लोग टेंशन मत करो। लेकिन इस जगह पे, इस जगह पे कैसा रेयर कैसा पोकेमोन मिलता है वो देखते हैं और पकड़ते हैं, पकड़ के लेकर जाते हैं। मैं इस आइलैंड के अंदर जब आया तब आइलैंड मुझे दिखा शुरू होते ही ना खत्म हो रहा है, यह छोटा सा आइलैंड है और मुझे दिखा रहा था क्रिमिनल एक्टिविटी। मतलब मैं क्या किया यार, मैंने कुछ भी नहीं किया था, फिर भी मुझे बोल रहा था मैं कोई क्रिमिनल हूँ। मैं ऐसा कुछ भी नहीं किया था। और मैं आया था पीछे की तरफ, आइलैंड के पीछे की तरफ आ गया था। तो साहब आइलैंड का अंदर जाने का जो जगह था वो सामने की तरफ था, छोटा सा आइलैंड था, बट मैं पीछे की तरफ आ गया था। तो मैं फटाक से घूम के जाकर सामने की तरफ गया। सामने की तरफ जाने के साथ साथ मुझे कुछ अलग सा रेयर पोकेमोन देखने के लिए मिला।
यार ये ये जो पोकेमोन आप लोग देख पा रहे हो ना, ये पोकेमोन मेरे पास है, लेकिन वो रेड कलर का है और ये कुछ पर्पल कलर का है, काऊ जैसा दिख रहा है ये।
कुछ दो पैर पे चलने वाला और इधर ऊपर की तरफ कोई अलग सा पोकेमोन दिख रहा है। इसका डुप्लीकेट भाई मेरे पास है, उसका वो तो एक वाटर टाइप का पोकेमोन है और ये आग टाइप का पोकेमोन है। और मुझे थोड़ा सा सामने जाने के बाद कुछ फूल देखने के लिए मिला, जो फूल मुझे चाहिए था, मैं ढूंढ रहा था क्योंकि मुझे एक टॉप वगैरह बनाना था फूल का, और ये फूल मुझे यहाँ पर देखने के लिए मिल गया।
तो
और क्या, इसको उठा लिया मैंने। इस आइलैंड पे जो जो फूल रहेगा, जितने भी फूल रहेगा, मैं सारे के सारे उठाने का कोशिश करूंगा। लेकिन उससे पहले इस पोकेमोन को मैं पकड़ता हूँ। तो इस पोकेमोन को पकड़ने के लिए थोड़ा सा साइड साइड से घूम के गया। घूम के जाने के बाद इसको सामने से मैं अच्छे से देख रहा था। मैं सोचा था ये मेरे ऊपर अटैक नहीं करेगा, लेकिन ये मेरे तरफ घूम के देखने के बाद जैसे मुसांडा हेड घुमाता है वो ऐसे हेड घुमाया और हेड घुमाने के बाद मेरे ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया। और मुझे पता है ना मेरा पोकेमोन कितना पावरफुल है, उसे एक झटका मारा, एक झटके पे उसका आधा हेल्थ खत्म हो चुका था। और मुझे जिस चीज का डर था इसको पूरा ना क्लियर कर दे, और इसने तो दूसरे अटैक पे इसको पूरा क्लियर कर दिया, पूरा ही मार दिया। मुझे जिस चीज का डर था और वही कर डाला इसने। तो मैं इसको थोड़ा बहुत खाना खिला दिया क्योंकि इसका हेल्थ बहुत अच्छा खासा कम हो चुका था। तो इसको खाना खिलाने के बाद सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया, क्योंकि जिसको मार डाला इसको, इसके जैसे और पोकेमोन मुझे चाहिए क्योंकि पकड़ना था मुझे। तो सामने एक फूल था, उस फूल को उठा लिया। फूल को उठाने के बाद उसको जिसको मारा था उसको थोड़ा बहुत लूट कर लिया, क्योंकि उसके पास कुछ आग का गोला और कुछ पावर ऑयल वगैरह मिल गया और सामने मुझे वो काऊ देखने के लिए मिल गया। तो इसके, इसको मुझे मारने की ज़रूरत नहीं पड़ा, ये मुझे देखने के साथ साथ ही पागल जैसा हिलना स्टार्ट किया दिया।
तो मैंने अनुबेस को छोड़ दिया और अनुबेस को छोड़ने के बाद अनुबेस ने उसके ऊपर अटैक अटैक किया तो उसका अटैक कुछ नहीं हुआ। फिर दूसरे के बाद कुछ हवा जैसा अटैक किया था, उस अटैक पे अच्छा खासा डैमेज हुआ था और ये काव मेरे ऊपर अटैक भी किया था तो इसका अटैक से मैं तो डॉज किया, डॉज कर लिया था। फिर एक आग का गोला मेरे अनुवेश के ऊपर मारा और अनुवेश के ऊपर कितने सारे डैमेज लगा। फिर मैं इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका, लेकिन कैप्चर बॉल पे आया नहीं, कैप्चर बॉल टूट गया और मेरा सील्ड को ये पूरा ही तोड़ दिया था।
तो मेरे अनुवेश को मेरे पास ले लिया और औरसक को भेज दिया और ये मेरे ऊपर ऐसा एक अटैक किया, मेरा हेल्थ आधा चल गया और मेरे ऊपर पूरा ही आग आग हो गया और मेरा जो ओरसक था इसको अच्छा खासा डैमेज दे रहा था, तो मेरा ओरसक को भी तो अच्छा खासा डैमेज दे रहा था। अब ये मुझे और एक बार अटैक मार देता तो मर जाता, लेकिन उसी टाइम मेरा ओरसक ने इसको ऐसा एक त्रिशूल का शॉट मारा जिससे ये खत्म हो गया। तो मैं जल्दी से मेरा वेस्ट को चेंज करके मेरा ऊपर जो आग था उसको मैंने बंद कर दिया।
और मैं खाना भी लेकर आया था, मेरा जितने भी पाल्स को भूख लगा तो मैं तुरंत तुरंत उन लोगों को खाना खिला दिया, मैं खुद भी खाना खा लिया। और मैं जो दो पोकेमोन को पकड़ूंगा बोला था वो दो पोकेमोन ही मर गया, उन लोगों को पकड़ नहीं पाया। तो मैं सामने की तरफ फिर से चलना स्टार्ट किया, साइड पे एक फूल था, उस फूल को उठाने के बाद सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया। तो मैंने देखा ये पोकेमोन तो ऑलरेडी मेरे पास है और ये पोकेमोन बॉस पोकेमोन है और ये तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं मुझे पता नहीं।
तो इसको इग्नोर मारने के बाद फिर से मैं सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया। तो सामने की तरफ और एक बॉस पोकेमोन था, नहीं चाहिए यार, ऑलरेडी मेरे पास है, इन सारे को लेकर क्या करूंगा, ऑलरेडी मेरे पास बॉस पोकेमोन है तो इन लोगों को लेकर क्या करूंगा।
और मेरा जो हेल्थ था वो हेल्थ पूरा होने का नाम ही नहीं ले रहा था, बहुत टाइम लग रहा था। तो मैं जल्दी से लाइली को बाहर किया और लाइली को बाहर करने के बाद लाइली के आशीर्वाद में थोड़ा सा ले लिया। लेने के बाद मेरा हेल्थ जो है वो पूरा हो गया। फिर मैं थोड़ा सा सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया। थोड़ा सा दूर पे जाने के बाद मुझे फिर से वो ड्रैगन टाइप का पोकेमोन देखने के लिए मिला। तो मैं नीचे जब गया तो नीचे जाने के बाद मुझे यहाँ पर कुछ पुलिस वाले देखने के लिए मिल गया। तो मैं सोचा ये पुलिस वाले बहुत अच्छा है, ये लोग यहाँ पर क्यों कर रहा था, क्या कर रहा था मुझे पता नहीं, लेकिन ये लोग था। इन लोगों को इग्नोर मारने के बाद मैं उस ड्रैगन टाइप का पोकेमोन की तरफ चला गया क्योंकि मुझे उसको पकड़ना था, वो पोकेमोन मेरे पास नहीं था और अंडे से ये बाहर आता है या फिर नहीं मुझे पता नहीं, लेकिन इसके तरफ मैं चलना स्टार्ट किया। थोड़ा सा दूर जाने के बाद मैं इसके ऊपर एरो मार दिया, इसके साथ फाइट स्टार्ट कर दिया
और ये आना स्टार्ट कर दिया मेरे तरफ, मुझे मारने के लिए पागल की तरफ मेरे तरफ आना स्टार्ट कर दिया, बहुत जोर से आया। और ये जब मेरे पास आ गया था तब मैंने भेज दिया मेरा ओरसक को फाइट करने के लिए। अब मैं कंट्रोल रख के मारूंगा क्योंकि ये जब मेरा ओरसक जाता है पूरा क्लियर ही कर देता है, पूरा मार देता है। तो इसका आग टाइप का अटैक आ रहा था तो ओरसक ने इसको बहुत अच्छा डैमेज दिया
आता है हेल्थ तो इसका खा लिया था। तो फिर से मैं ओरसक को और एक अटैक मारने दिया, फिर इसके ऊपर एक कैप्चर बॉल फेंका और ओरसक को मेरे पास ले लिया क्योंकि ओरसक अब इसको मार ही देता। फिर मैं दो कैप्चर बॉल और एक फेंका और, और एक कैप्चर बॉल जब फेंका तब इसके ऊपर capture rate अच्छा खासा दिखा रहा था, लेकिन इस कैप्चर पे नहीं आया। फिर इसके ऊपर मैं कुछ एरो मारा, हेड पे इसको एरो मारा, मारने के बाद इसका हेल्थ बहुत अच्छा खासा कम हो गया था। फिर और एक कैप्चर बॉल फेंका, मैं सोचा था आ ही जाएगा, लेकिन इस कैप्चर बॉल के अंदर भी नहीं आया। तो मैं फिर से इसके ऊपर एरो मारना स्टार्ट किया क्योंकि इसका हेल्थ कम करूंगा तभी मैं इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंकूंगा तो ये मेरे कैप्चर पे आने वाला है। फिर मैं इसके ऊपर और एक कैप्चर बॉल फेंका, इस कैप्चर बॉल के अंदर भी ये नहीं आया। मैं सोचा था इस कैप्चर बॉल के अंदर आ जाएगा। फिर मैं इसके ऊपर और दो चार एरो मारा, एरो मारने के टाइम ये सीधा सामने की तरफ भागना स्टार्ट कर रहा था। मुझे पता नहीं था ये ऐसा क्यों भाग रहा था, ये कोई बॉस टाइप का पोकेमोन भी नहीं था जो इसका बेस के अंदर ये जा रहा था, लेकिन ये बॉस टाइप का पोकेमोन भी नहीं था। फिर सामने जाने के साथ साथ मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके इसके ऊपर और एरो मारा।
एरो मारने के बाद फिर से इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंका और अब कैप्चर बॉल थोड़ा सा हिलना स्टार्ट किया। अब मैं कंफर्म हो ही चुका था आ जाएगा और मेरा किस्मत बहुत अच्छा था और इस कैप्चर बॉल के अंदर ये आ भी गया।
चालीस लेवल का पोकेमोन था, बहुत बढ़िया। अब मुझे वो काऊ वाला पोकेमोन चाहिए था, तो इधर मुझे कुछ फूल देखने के लिए मिला। इस फूल को उठाने के बाद मैं सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया।
फिर सामने की तरफ मुझे कुछ चेस्ट देखने के लिए मिला, चेस्ट को उठा और कुछ फूल भी था और ड्रैगन टाइप का पोकेमोन भी था, लेकिन मैं जो काऊ को ढूंढ रहा था वो मुझे नहीं मिला। तो मैं बीकन के ऊपर चढ़ के थोड़ा सा दूर पे आया, तो मुझे यहाँ पर घास टाइप का थोड़ा सा पोकेमोन देखने के लिए मिला, तो उसको इग्नोर मारा क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी है, मैं इसको पकड़ के क्या करूँगा। तो इधर मुझे एक चेस्ट मिला, तो इस चेस्ट को मैं जब लूटा
तब सामने की तरफ मैं जिसको ढूंढ रहा था वो मुझे देखने के लिए मिल गया। हाँ, सामने पे ये यहाँ पर घूम रहा था ये, तो और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके मैं इसके ऊपर एरो मार दिया, क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट करूँगा तो ये फिर से भाग जाएगा और फिर से ये डिस्पॉन हो जाएगा। ये कुछ कर रहा था बैठ बैठ के, तो और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके मेरा पोकेमोन रेडी करके मैं इसके ऊपर एरो मारना स्टार्ट कर दिया और ये मेरे ऊपर पूरा गुस्से पे आ गया अटैक करने के लिए, मुझे मारने के लिए सीधा आ गया। तो और मेरा पोकेमोन के साथ इसका फाइट भी चला, इसका अटैक भी आया था मेरे पास, लेकिन मैं अटैक डॉच कर लिया था। और मेरा और तो इसको एक ही डैमेज पे आधा हेल्थ खा लिया था इसका। फिर ये पोकेमोन उस मेरे ऊपर फिर से अटैक किया, कुछ अलग से अटैक किया, तो इस अटैक से मेरा शील्ड तो पूरा टूट ही गया था और मैं नीचे गिरने ही वाला था, लेकिन मेरे पास जो पक्षी था उसने मुझे बचा लिया। और मैं सही टाइम पे मेरा ओरसक को मेरा जेब पे ले लिया था, क्योंकि मैं अभी लेता तो मतलब अभी नहीं ले पाता तो अब तो ये खत्म हो ही जाता, उसको मार ही देता, इसलिए मैं ठीक टाइम पे उसको ले लिया। और मैं इसके ऊपर जब कैप्चर बॉल फेंका तो कैप्चर बॉल टूट गया, नहीं आया।
और ये मुझे बहुत तगड़ा शॉट भी मार रहा था और फिर से मेरे ऊपर ये अटैक किया था, मैं कैप्चर बॉल फेंका और इसका अटैक से मैं डॉच करके भागा मेरा पक्षी के मदद से। तो फिर से मैं इसके ऊपर एरो मारना बंद नहीं किया था, मैं इसके ऊपर एरो मार रहा था और कैप्चर बॉल भी फेंक रहा था, लेकिन ये मेरा पीछा ही नहीं छोड़ रहा था, कुछ अलग अलग से अटैक मार रहा था, डार्क टाइप का अटैक मार रहा था। मैं इसके ऊपर एरो मार रहा था और ये मेरे ऊपर कितना अलग अलग से अटैक मार रहा था, नूच रहा था और बहुत सारे बहुत कुछ कर रहा था, मेरे ऊपर आग लगा रहा था। मैं इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंक रहा था, लेकिन कैप्चर बॉल मेरा बेकर पे जा रहा था, टच ही नहीं हो रहा था, टूट रहा था मेरा कैप्चर बॉल, इसके ऊपर लग ही नहीं रहा था। तो मैं इसको एरो मार के तो काबू नहीं कर पा रहा था, इसलिए मेरा बेकन को भेजा थोड़ा बहुत डैमेज देने के लिए, और मेरा बीकन इसको अच्छा खासा डैमेज दिया था। फिर मैं इसके ऊपर कैप्चर बॉल फेंका और इसने मेरे ऊपर आग का एक गोला मारा और मैं पूरा ही खत्म हो गया था। अब मैं और थोड़ा देर के लिए सर्वाइव कर लेता तो मैं इसको कैप्चर कर सकता था, लेकिन नहीं, इसने मेरे ऊपर ऐसा क्या अटैक मार दिया, मैं पूरा ही खत्म हो गया, पूरा ही डेट हो गया, क्योंकि देखो जो मेरा शील्ड था वो शील्ड पूरा ही खत्म हो चुका था। फिर मैं सीधा मेरे घर पे स्पॉन हुआ, घर पे स्पॉन होने के बाद मैं लाइली को बाहर किया, लाइली को बाहर करने के बाद लाइली का आशीर्वाद लिया, आशीर्वाद लेने के बाद मैं फिर से चला गया उस जगह। फिर यहाँ पर आने के साथ साथ मुझे कुछ पुलिस वाले देखा, तो इस पुलिस वाले के पास पे थोड़ा सा गया तो इन लोगों ने कुछ नहीं किया। मैं सोचा था ये लोग बहुत अच्छा लोग हैं, मुझे कुछ नहीं करेगा, और मेरा सामान उधर पर था और उधर किंग पाका था, मैं सोचा था किंग पाका मारेगा, इसलिए मैं नहीं गया, थोड़ा सा घूम घूम के गया, डर डर के गया, क्योंकि मुझे मार भी सकता है और ऊपर से मेरे ऊपर क्रिमिनल एक्टिविटी भी दिखा रहा था, तो इसलिए मैं बीकन के ऊपर चढ़ के थोड़ा सा दूर पे गया। फिर बीकन के नीचे आ गया, नीचे आने के बाद क्योंकि मुझे वो सारे मेरा सामान लूटना था, जिससे मेरा सारे आर्मर, सारे ड्रेस, कैप्चर बॉल वगैरह था। तो मैं जल्दी से गया और जाने के बाद इन सारे सामानों को उठाया। उठाने के बाद मैं सोचा ये पुलिस वाले मेरे को मेरे को कुछ नहीं करेगा। मैं सोचा पुलिस वाले मेरे साथ बात करेगा, मैं मेरे साथ और बहुत सारे लोग बात करते हैं ना, और भी बहुत सारे पुलिस वाले बात करता है। तो मैं सोचा ये पुलिस वाले भी मेरे साथ बात करेगा, तो इन लोगों के पास मैं जाना स्टार्ट किया। थोड़ा सा ही दूर गया तो ये लोग मुझे मारना स्टार्ट कर दिया। मुझे पता नहीं था ये लोग क्यों मारा, मैंने कुछ नहीं किया था, फिर भी ये लोग मेरे ऊपर पागल जैसा आ गया और मेरे ऊपर ए के फोर्टी सेवन चलाना स्टार्ट कर दिया।
और मेरे ऊपर जो क्रिमिनल एक्टिविटी था वो हट गया था और मुझे लग रहा था ये पुलिस वाले मेरा ही इंतजार पे था कि मुझे ही ढूंढ रहा था, मैं एक क्रिमिनल हूँ और ये लोग मेरे इंतजार पे बैठा था, वो मेरे इंतजार पे ढूंढ रहा था मुझे। तो मैं थोड़ा सा दूर पे आ गया डर के मारे, क्योंकि इन लोगों का गन पे बहुत अच्छा खासा डैमेज लग रहा था और ये लोग मिट्टी के अंदर से मुझे फायर कर रहा था, मिट्टी के अंदर से मुझे मार रहा था और मेरे पक्षी के ऊपर बहुत अच्छा खासा डैमेज कर रहा था। तो मैं और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके सीधा घर की तरफ निकल पड़ा। मैं सोचा थोड़ा दूर पे जाऊंगा तो ये लोग मुझे मारेगा नहीं, बंद कर देगा, बट ये लोग मेरे ऊपर स्पॉन हो रहा था, पानी के अंदर, मिट्टी के अंदर, पहाड़ के नीचे, जहां पर मन उधर से ये लोग मेरे ऊपर गन चला रहा था और इन लोगों के गन पे क्या खतरनाक डैमेज दे रहा था। तो ये मैं बहुत जोर से भागना स्टार्ट किया। बहुत देर तक मैं सोचा मेरे घर तक आएगा, मैं सोचा नहीं, सच में ये लोग मेरा घर तक आ गया था। मैं घर पे जब गया तब भी ये लोग आ गया था और मेरा सारे पक्षी, मेरा सारे पोकेमोन ढूंढ रहा था, इसको मारने के लिए ढूंढ रहा था, लेकिन ये लोग पहाड़ के नीचे से आ रहा के मार रहा था मेरा पोकेमोन को मुझे। तो मुझे कुछ, मैं और कुछ कर नहीं पाया, मुझे मेरे घर पे ही खड़ा होकर मुझे मर जाना पड़ा। ये जो पुलिस वाले था मुझे मारने के लिए आया था, मुझे पकड़ने के लिए नहीं। मुझे मैं जब भी मर गया तभी ये लोग शांति हो गया, ये लोग भाग गया, मतलब मुझे मारेगा तब शांति हो गए ये लोग। तो मुझे खड़ा होकर मेरा घर पे मुझे मर जाना पड़ा। तो मेरा घर पे मरा, मेरा सारे सामान मेरे पास ही था, तो मैं सारे के सारे सामान उठाया। उठाने के बाद मैं फिर से चला गया, क्योंकि मुझे वो पोकेमोन चाहिए था। जितना देर तक, जितना देर तक, जितने रात तक मुझे यहाँ पर रहना था रहना था, मुझे ये पोकेमोन चाहिए था और मैं आने के साथ साथ ही ये पोकेमोन मुझे देखने के लिए मिल गया। अब कोई अब कोई ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं करूंगा। मैं सबसे पहले मेरा ओरसक को भेजूंगा, ओरसक को भेजने के बाद इसके ऊपर एरो मारूंगा और इसके साथ इसका फाइट चलवा दूंगा। और इसके साथ इसका फाइट चल गया और इसने इसके ऊपर त्रिशूल मार दिया और अच्छा डैमेज दिया। फिर दूसरा और एक अटैक मारा, इस अटैक पे बहुत अच्छा खासा डैमेज मिल गया। इसके ऊपर कैप्चर रेट देखा, कैप्चर रेट वन परसेंट दिखा रहा था। तो और मेरा जो ओरसक था इसको अच्छा खासा डैमेज दे रहा था। अब मैं ओरसक को मेरे पास ले लिया क्योंकि और ज्यादा देर तक रखूंगा और ज्यादा एक दो अटैक कर देगा तो मर जाएगा। फिर मेरा बीकन को भेज दिया और ये मेरे ऊपर अटैक भी किया था और मेरा बीकन इसको थोड़ा बहुत डैमेज दे रहा था और ये मेरे बीकन को भी मार रहा था। इसके अंदर भी पावर बहुत अच्छा खासा है। फिर देखा टू परसेंट कैप्चर रेट, तो मैं एक कैप्चर बॉल फेंका तो साइड पे वेस्ट हो गया। फिर और एक कैप्चर बॉल फेंका, ग्यारह परसेंट कैप्चर रेट दिखा रहा था। और भाई फाइनली लकी इस कैप्चर बॉल के अंदर आ गया। ज्यादा कैप्चर बॉल फेंकने की जरूरत नहीं पड़ा, एक ही कैप्चर बॉल उसके ऊपर टच हुआ और उस कैप्चर बॉल के अंदर ये आ गया। ओ भाई कितना मेहनत करने के बाद ये मुझे मिला सच्ची में यार। अब यार मैं सामने की तरफ थोड़ा सा चलना स्टार्ट किया। अब तो मैं वो सारे पुलिस वाले के साथ पंगा नहीं लेने वाला और थोड़ा सा मैं घूम के दिखा क्योंकि कुछ अलग सा कुछ नया पोकेमोन मुझे देखने के लिए मिल जाएगा तो अच्छा बात, उन लोगों को भी मैं पकड़ लूंगा।
आया जब कुछ पकड़ने के तो ज़रूरत है ना, कुछ अलग अलग से पोकेमोन तो मुझे पकड़ना चाहिए। तो यहाँ पर मुझे दो दो अलग पोकेमोन देखने के लिए मिला जो मेरे पास नहीं था, वो दोनों को ही मैंने पकड़ लिया। अब मैं और थोड़ा सा घूम के देखा, ये ग्रास टाइप का पोकेमोन था, इसको मैं पकड़ूंगा नहीं क्योंकि ये ऑलरेडी है भाई, इसको फालतू पर टाइम वेस्ट करने की क्या ज़रूरत है।
तो मैं और थोड़ा सा सामने पे आया और सामने के आने के बाद यहाँ पर लाइन से तीन पोकेमोन कहाँ जा रहा था पता नहीं, लेकिन बीच पे जो पोकेमोन था वो पोकेमोन और कोई नहीं, कोई एक बिच्छू जैसा था और उसका नाम था मिनिस्टिक्स करके कोई एक नाम था और वो एक पूरा बिच्छू जैसा है। शायद इसके जैसा कोई एक बॉस तो है मैप के अंदर, इसके जैसा कोई ना कोई एक बॉस तो है। मैं तो देखा था, किसी जगह पे देखा था। ये मुझे चाहिए, ये मुझे चाहिए भाई, ये मुझे चाहिए। ज्यादा लेवल का नहीं है, 43 लेवल का है, इसको तो मैं नहीं छोड़ने वाला।
हो गया अनुबेस, तू अब क्या करेगा अनुबेस, तेरा क्या होगा कालिया।
तो इसको पकड़ने के लिए मैं थोड़ा सा सामने गया, थोड़ा साइड पे गया। मैं सोचा ये पत्थर के ऊपर या फिर फिर से वो ज़मीन पे जाकर उठ जाएगा, लेकिन नहीं गया, ये पानी पे रहा था। तो इसलिए मैं पानी पे ये था, इसलिए मैं मेरा कोई पास को नहीं छोड़ा, मेरा कोई पोकेमोन को उसके पास नहीं दिया फाइट करने के लिए, क्योंकि पानी के अंदर फाइट ठीक से नहीं कर पाएगा। और मैं थोड़ा सा पानी पे उतर के भी देखा कि मेरा पैर ज़मीन पे टच हो रहा है या फिर मैं पानी पे तैर रहा हूँ, इसलिए मैं पानी पे उतर के देखा, लेकिन मैं भाई तैर रहा हूँ, इसलिए मैं मेरा पोकेमोन को पानी के अंदर छोड़ा नहीं, क्योंकि पानी के अंदर छोड़ूंगा तो फालतू पे मेरा पोकेमोन मार खा जाएगा, फाइट ठीक से नहीं कर पाएगा, इसलिए मैं इसके साथ अभी पंगा नहीं लिया। मैं पंगा नहीं लिया तो क्या हुआ, वो खुद मेरे साथ पंगा लेना चाहता है, मेरे साथ फाइट करना चाहता है। देखो मैं कुछ नहीं किया, फिर भी ये देखो क्या पागलगिरी शुरू कर दिया इसने। मैं मैं कुछ नहीं किया, मेरे ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर दिया। ये दो टाइप का पोकेमोन है, एक है डार्क टाइप का, एक है ग्राउंड टाइप का, मतलब समझ पा रहे हो ना, इसके अंदर दो दो पावर है। और ये पोकेमोन बहुत जबरदस्त है, मुझे ये बहुत अच्छे से पता है। देखो ये कैसा अटैक, देखा ना, जमीन के अंदर से बाहर निकल के आ गया। हाँ कुछ मिट्टी जैसा निकल के आया जिसपे मैं खड़ा रहता तो पूरा डेट खत्म, मेरा पूरा सील्ट ही तोड़ जाता, मतलब टूट ही जाता, मैं खत्म हो जाता एक ही शॉट पे उसका। तो ये थोड़ा सा सामने की तरफ चलना स्टार्ट किया।
तो इस
मैं सोचा हाँ ये अब जमीन के ऊपर चढ़ जाएगा और जमीन के ऊपर जब भी चढ़ेगा तभी इसके साथ मैं फाइट स्टार्ट कर दूंगा। उसके पास और कोई आठ दस पोकेमोन रहेगा फिर भी मैं फाइट करूंगा, उसको पकड़ूंगा, क्योंकि मतलब कोई होता है ना, किसी के ऊपर एक एम लग जाता है तो वो चाहिए और चाहिए। फिर मैं सामने की तरफ आकर देखा ये पूरा डिस्पोन हो गया। आसपास पे सारे जगह पे मैं अच्छे से देखा, इसको अच्छे से ढूंढा, लेकिन ये किसी जगह पे नहीं था। मैं सोचा था वाटर के नीचे है, लेकिन इतना वो इतना बड़ा साइज का है, वो वाटर के नीचे कैसे जाएगा। मैं बहुत अच्छे से देखा, मैं सोचा किसी साइड पे किसी कोने पे छुपा रहेगा, लेकिन नहीं, ये पूरा डिस्पॉन पूरा गायब ही हो चुका था। मुझे तो ये चाहिए था, मुझे लगा ये जब डिस्पॉन हो सकता है तब ये तो रिस्पॉन तो जरूरी हो सकता है, तो इसके लिए मैं इंतजार करूंगा, रात तक इंतजार करूंगा, क्योंकि ये रात पे आना चाहिए, क्योंकि ये थोड़ा सा डार्क टाइप का पोकेमोन है और डार्क टाइप का पोकेमोन रात को ज्यादा स्पॉन होता है, इसलिए मैं इसके लिए इंतजार करूंगा, बहुत देर तक इंतजार करूंगा, रात तक इंतजार करूंगा। तो मैं इसके लिए रात तक इंतजार करना स्टार्ट किया यहाँ से बैठ के, और रात होने वाला है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, अभी रात हो जाएगा, तो मैं इंतजार करना शुरू कर दिया।
तो अब जो रात है बहुत अच्छा खासा हो चुका है तो मेरा वीकेंड को मैं बाहर करता हूँ। बाहर करने के बाद इसके पीठ पे चढ़ के मैं थोड़ा सा अंदर की तरफ जाता हूँ। अंदर की तरफ किसी जगह पे वो रिस्पॉन हो चुका है तो उसको पकड़ लूँगा। मैं थोड़ा सा सामने की तरफ जाना स्टार्ट किया। मैं थोड़ा सा घूम के देखूंगा, चारों जगह पे मैं देखूंगा कौन सी जगह पे ये है और कौन सी जगह पे नहीं है। मुझे ये चाहिए, मैं रात तक सुबह कर दूंगा लेकिन मुझे ये चाहिए। मैं खड़ा रहूंगा यार, मैं इंतजार करूंगा, किसी के ना किसी जगह पे तो रिस्पॉन हो ही जाएगा ये। तो इस आइलैंड पे मैं इसको अच्छे से ढूंढना शुरू कर दिया। रात से सुबह कर दिया ढूंढते ढूंढते, बट अभी तक ये बिच्छू अभी तक रिस्पॉन नहीं हुआ। क्या हुआ मुझे पता नहीं, ये एक बार डिस्पॉन हो गया तो फिर से रिस्पॉन नहीं हुआ। ये लोग कहाँ जा रहे हैं समझ में नहीं, मुझे लग रहा है किसी घर पे रेड मारने के लिए जा रहे हैं हरामी लोग।
तो रात
रात से तो मैं सुबह कर दिया और ऊपर देखो सूरज मामा भी आ चुका है और धूप निकलना भी स्टार्ट हो चुका है, फिर भी मुझे नहीं मिला। बहुत देर तक इंतजार किया तो मुझे लग रहा है इसको छोड़ के मुझे बॉस को ही पकड़ना पड़ेगा। इसके जैसा ही एक बॉस है उसको हम पकड़ सकते हैं, लेकिन उसको पकड़ने के लिए कुछ ज्यादा ही पावरफुल होना पड़ेगा और इसको तो मैं आराम से पकड़ पाता, लेकिन ये और कभी रिस्पॉन होगा क्या नहीं पता नहीं, I don't know. तो अभी तो इसको नहीं पकड़ पाया मैं, तो अब इसको ना पकड़ के मुझे घर जाना पड़ेगा। और ये जो रात अभी गुजर गया ना, उस रात को गुजरने के बाद इस सुबह को मेरा 400 डे कंप्लीट हो गया। <laughs> ना सोकर पूरा रात को जग के मैं 400 डे कंप्लीट कर दिया, मैं सिर्फ एक बिच्छू को पकड़ने के लिए, लेकिन वो मेरे कब्जे के अंदर आया नहीं। एक उसके साथ बैटल ही स्टार्ट नहीं हुआ तो मैं उसका कब्जे पे कैसे लेकर आऊंगा, लेकिन उसको मैं पकड़ूंगा, उसका बॉस या फिर उसके जैसा ही मैं फिर से यहाँ पर आऊंगा, लेकिन मुझे उसको चाहिए, मैं उसको पकड़ूंगा।
लेकिन।
वो वाला टीम मेरा एक हो जाता ना तो मैं अनुबेस के साथ तगड़ा टक्कर देना वाला फाइट कर सकता। पकड़ तो मैं जरूर लूंगा और आप लोगों को मैं जरूर दिखाऊंगा मैं जब पकड़ूंगा उसको। तो आपको यह वीडियो देख के कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताना भाई। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करना तो बनता है यार, एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो कमेंट करना भाई। वीडियो को मैं यहाँ पर खत्म करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो मेरी यारो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, टाटा।